ये एक बेहतरीन चीज आपको मिलने वाली है। कभी भी आपके पास आपके स्कूल में टेस्ट हो, आपका एग्जाम पास में आ रहा हो, आपका बोर्ड पास में आ रहा हो या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आपके सामने आने वाला हो, तो आप इससे अपनी क्विक रिवीजन कर सकते हैं। जिन जिन बातों को मैं आपको बता रही हूँ सिर्फ उन्हीं बातों पे फोकस करना है, उसके अलावा और कुछ नहीं। अब एक बच्चे का सवाल आएगा, मैम होमोजीनियस का मतलब क्या होता है? भाई ये पानी है, है ना, ये पानी की बॉटल है, ऊपर नीचे कहीं से भी देखिए एक ही जैसा दिखाई दे रहा है। हमें सिर्फ मतलब है बाइनरी सॉल्यूशन से, क्योंकि हमारे सिलेबस में वही है, उसी से ही हमसे सवाल पूछा जाएगा। Correct. Hello everyone, I welcome you all to the amazing platform of Physics Wallah. आज हम डिस्कस करने वाले हैं a wonderful session on the chapter which is solutions in our wonderful batch that is the mind map series batch. अब ये जो बैच है आपका, ये एक बहुत ही ज्यादा बेहतरीन बैच होने वाला है उन बच्चों के लिए जिन बच्चों ने अपने चैप्टर की प्रिपरेशन एक बार बहुत ही ज्यादा अच्छे से कर ली है ना। अब उसके बाद हमें क्या चाहिए होता है, अब एक बार जब हम चैप्टर को बिल्कुल डिटेल में पढ़ लें तो हमें चाहिए होता है कि यार उसका एक छोटा सा क्रिस्प सा लेक्चर हमें मिल जाए। वही चीज हम आपके सामने लेकर आए हैं in the form of the NCERT mind map series. Correct. आज का जो लेक्चर रहने वाला है उसमें हम पूरा का पूरा सॉल्यूशन चैप्टर वन शॉट में पढ़ेंगे। वन शॉट में पढ़ने का मतलब है सिर्फ और सिर्फ उन्हीं टॉपिक पे फोकस किया जाएगा जो बेहद इंपॉर्टेंट है। कम से कम समय में आप अपने चैप्टर को किस तरीके से रिवाइज कर सकते हैं, ये एक बेहतरीन चीज आपको मिलने वाली है। कभी भी आपके पास आपके स्कूल में टेस्ट हो, आपका एग्जाम पास में आ रहा हो, आपका बोर्ड पास में आ रहा हो या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आपके सामने आने वाला हो, तो आप इससे अपनी क्विक रिवीजन कर सकते हैं। तो ना ज्यादा वक्त को जाहिर किए हुए हम शुरू करते हैं अपना वंडरफुल लेक्चर। तो चैप्टर हमारा रहने वाला है सॉल्यूशन, एंड कुछ इस तरीके से हमारे आज के जो टारगेट्स हैं वो स्प्लिटेड रहेंगे। कुछ इस तरीके से आज के हमारे टारगेट्स स्प्लिट हो जाएंगे। जैसे कि सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं, देखो बेटा मैंने यहाँ पर जो चीजें लिखी है वो इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड चीजें लिखी है ना, पढ़ने वाले हम इनसे और भी ज्यादा चीजें हैं, बट the highlighted topics. सबसे पहले आपके पास आने वाला है कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स, उसके बाद आपके पास आने वाला है Henry's law, then you are going to have Raoult's law, then you are going to have colligative properties, and then at the last you are going to have the Van't Hoff factor. वैसे Van't Hoff factor के बारे में हम पहले भी डिस्कस कर लेंगे, but in the form of the definition मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। करेक्ट, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा जब आप इस चैप्टर को शुरू करते हो तो आपको सॉल्यूशन चैप्टर है, आपको जब भी इस रिस्पेक्टिव चैप्टर से सवाल आएगा तो सबसे पहले वो आपसे डेफिनेशन पूछेगा कि सॉल्यूशन की डेफिनेशन क्या होती है। जिन जिन बातों को मैं आपको बता रही हूँ सिर्फ उन्हीं बातों पे फोकस करना है, उसके अलावा और कुछ नहीं। सबसे सबसे पहले सबसे important point, what is the definition. तो डेफिनेशन की बात करते हैं। When two or more chemically non reacting substances, दो या दो से ज्यादा कोई ऐसे सब्सटेंस को हम मिक्स करें जो आपस में रिएक्शन नहीं करेंगे, एंड are mixed and form homogeneous mixture is called solution. तो सिर्फ दो से तीन शब्दों पे हमें डेफिनेशन पे फोकस करना होता है, ज्यादा नहीं। ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी लिख देंगे कि two things are mix it is form solution. No, you have to write the important terms. तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट टर्म्स यहाँ पर बनते हैं? केमिकली नॉन रिएक्टिंग, ये शब्द अपनी डेफिनेशन में जरूर डालिए। Are mixed and form homogeneous mixture. Mix करके अगर आपका होमोजीनियस मिक्सचर बन जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? सॉल्यूशन। आर ये मिनरल नहीं है, ये मिक्स्ड है। Are mixed to form, are mixed to form homogeneous mixture is called solution. अब एक बच्चे का सवाल आएगा, मैम होमोजीनियस का मतलब क्या होता है? भाई ये पानी है, है ना, ये पानी की बॉटल है, ऊपर नीचे कहीं से भी देखिए एक ही जैसा दिखाई दे रहा है, होमोजीनियस है। यहीं पे अगर मैं इसमें मिट्टी डाल दूं तो एक जैसा ऊपर से नीचे तक नहीं दिखाई देगा, नीचे मिट्टी पड़ी हुई दिखाई देगी, ऊपर थोड़ी थोड़ी मिट्टी घूमती हुई दिखाई देगी। That will be not homogeneous, that will be heterogeneous. कम समय में आप इस बात का मतलब बहुत आराम से समझ सकते हैं। एंड मैंने डेफिनेशन भी आपके सामने लिखी है। होमोजीनियस का मतलब है uniform composition throughout the solution, correct. जब हम सॉल्यूशन की बात करते हैं तो उसमें पार्टिकल का जो साइज होना चाहिए, पार्टिकल का जो साइज होता है, होना चाहिए या होता है, that is around ten to the power minus nine metre, that is one nanometre. सबसे पहले डेफिनेशन से रिलेटेड सिर्फ इतनी बात, करेक्ट। आगे चलते हैं। आफ्टर दैट वी हैव बेटा some important characteristics with respect to the solution, है ना। जब बेटा आप सॉल्यूशन की बात करते हो तो आप दो या दो से ज्यादा चीजों को मिक्स करते हो, करेक्ट, आपके पास सॉल्यूशन बन जाता है। तो जो वो दो चीजें होती हैं वो क्या होती हैं? वो होती है एक सॉल्यूट और एक होता है सॉल्वेंट, जैसे आपको पता है। तो सॉल्यूट वो होता है, सॉल्यूट वो होता है जिसका अमाउंट क्या होता है बेटा, वो होता है बेटा जिसका अमाउंट क्या होता है लेस, जिसको हम कम मात्रा में डालते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, सॉल्यूट बोलते हैं। और जिसको हम ज्यादा मात्रा में डालते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट बोलते हैं। तो इसका अमाउंट लेस होगा और इसका अमाउंट क्या होगा बेटा, मोर होगा। ज्यादा इसमें हमें और कोई बात करनी ही नहीं है, ठीक है। आप सॉल्यूशन को और किस किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स के हिसाब से, करेक्ट। बाइनरी सॉल्यूशन होता है, ट्राइनरी सॉल्यूशन होता है, क्वाटरनरी सॉल्यूशन हो सकता है। तो बाइनरी solutions का मतलब क्या है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपके पास दो ही कंपोनेंट होंगे, एक सॉल्यूट और एक सॉल्वेंट, ठीक है। अगर आपके पास ट्राइनरी सॉल्यूशन है तो आपके पास तीन कंपोनेंट होंगे। You will have three components in which solvent will be one and solute will be more than one, correct? After that we have the three components, a quaternary solution, then we have the four components.
तो बेटा अब आपके पास टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ बाइनरी सॉल्यूशन है, तो और सॉल्यूशन के सिर्फ डेफिनेशन आपको पता करनी है और फालतू आपको किसी बात से कोई मतलब नहीं है। हमें सिर्फ मतलब है बाइनरी सॉल्यूशन से, क्योंकि हमारे सिलेबस में वही है, उसी से ही हमसे सवाल पूछा जाएगा। Correct. After that we have types of solutions on the basis of what is the nature, है ना। लिक्विड सॉल्यूशन हो सकते हैं, सॉलिड सॉल्यूशन हो सकते हैं, गैसियस सॉल्यूशन हो सकते हैं। हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा सॉल्यूशन है? तो इसमें सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है कि आपका जो सॉल्वेंट है वो डिसाइड करता है नेचर, है ना। सॉल्वेंट डिसाइड करता है बेटा नेचर। अगर सॉल्वेंट लिक्विड है तो लिक्विड सॉल्यूशन, सॉल्वेंट सॉलिड है तो सॉलिड सॉल्यूशन, सॉल्वेंट गैसियस है तो गैसियस सॉल्यूशन। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात हम यहाँ पर इस पे स्टार मार्क कर देंगे कि सॉल्वेंट जो है वो नेचर डिसाइड करता है। अब क्या है ना बेटा, अब अगर आपके पास लिक्विड सॉल्यूशन है तो है ना, ये आपके पास इसका मतलब क्या है, आपका सॉल्वेंट है। ये बेटा आपके पास क्या है, आपका सॉल्वेंट है। तो सॉल्यूट यहाँ पे क्या क्या हो सकता है, है ना। सॉल्यूट बेटा सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है, है ना। तो यहाँ पर हमारे पास तीन टाइप के solutions मिल सकते हैं, क्योंकि सॉल्यूट चाहे कुछ भी हो, सॉल्वेंट अगर लिक्विड है तो हम नाम इस सॉल्यूशन का लिक्विड सॉल्यूशन ही रखेंगे, but solute can be anything from these three, correct. After that we have solid solution. यहाँ पर भी बेटा आपका सॉल्वेंट जो रहेगा वो सॉलिड ही रहेगा, है ना। आपका जो सॉल्यूट होगा बेटा, आपका जो सॉल्यूट होगा वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैसियस भी हो सकता है। सिमिलरली इसमें भी बेटा गैसियस सॉल्यूशन में सॉल्वेंट हमारा गैसियस रहेगा और जो हमारा सॉल्यूट है, और जो बेटा हमारा सॉल्यूट है सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैसियस भी हो सकता है। तो इसी तरीके से अगर मैं आपसे यहाँ पर टाइप ऑफ सॉल्यूशन की बात करूं तो मेरे पास बेटा कंप्लीट solutions बनते हैं नाइन टाइप्स, है ना। कितने बनते हैं बेटा? नाइन टाइप्स के solutions मेरे पास बनते हैं जो आपके सामने प्रेजेंट है। तो कैरेक्टरिस्टिक्स देखी हमने, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स के हिसाब से हमने सॉल्यूशन के बारे में बताया और फिर हमने बताया टाइप ऑफ सॉल्यूशन किस तरीके से डिसाइड किया जाता है कि सॉल्वेंट कौन सा है उसी के बेसिस पे। ये चीज बेटा सब आपको आती है। कंसंट्रेशन टर्म्स, यहाँ से बेटा आपके पास सवाल आता है न्यूमेरिकल और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल आते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल आते हैं। तो मैं आपको इन सभी के जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं वो सब अपने हाथों से लिखवाती हुई चल रही हूँ। मेरे साथ साथ लिखते चले जाइए, बस मेरे साथ साथ लिखते चले जाइए। मोल चाहिए सबसे पहले बेटा हमें यहाँ पर मोल निकालना आना चाहिए। तो मोल निकालने का सबसे पहला फॉर्मूला होता है कि आप किसी भी चीज का लिखिए वेट ऑफ सब्सटेंस, आप लिखिए बेटा weight of substance divided by उसका मोलर मास।
दूसरा निकालने का तरीका है number of particles, number of particles divided by Avogadro's number, which is Na, which is 6.022 into 10 to the power 23. इन दोनों में से कोई भी आप अपना फॉर्मूला यूज कर सकते हैं मोल्स निकालने के लिए। और एक और फॉर्मूला बेटा आप यूज कर सकते हैं मोल्स निकालने के लिए, that is volume in litre divided by 22.4 litre. ये फॉर्मूला आप यूज करते हैं at STP, that is standard temperature and pressure. आपको लिखा हो सकता है 0 degree Celsius and pressure equal to 1 ATM। अगर ये कंडीशंस मेंशन्ड है तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, नहीं मेंशन्ड है तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते। मोल निकालने के ये तीन फॉर्मूले आपको बार-बार इस्तेमाल होंगे, याद रखेंगे इन दोनों को, इन तीनों को। उसके बाद बेटा परसेंटेज कॉम्पोजिशन से बहुत सवाल आते हैं, तो इसका आपको कौन सा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला ध्यान रखना है, है ना, परसेंटेज वेट बाय वेट। जैसे कि मान लो बेटा आपके सामने लिखा है 10% weight by weight H two S O four solution, है ना, तो आपको समझ जाना है कि वो इस बात से कहना क्या चाह रहा है, है ना, आपको समझ जाना है कि वो इस बात से कहना क्या चाह रहा है। वो आपसे कहना चाह रहा है बेटा कि आपका 10 gram of H two S O four is present, 10 gram of H two S O four is present in 100 gram of solution, है ना, ये इस बात से कहना चाह रहा है। तो सिंपल आप समझ जाइए कि वेट ऑफ द सॉल्यूट कितना हो जाएगा 10 ग्राम और वेट ऑफ द सॉल्वेंट कितना हो जाएगा बेटा 90 ग्राम। सिंपल, इससे हमें ये पता चलता है। हमेशा मेरी क्लास में जब भी मैं कोई भी चीज 2 लिखूंगी तो वो बेटा हमेशा सॉल्यूट के लिए होगी और 1 लिखूंगी वो हमेशा सॉल्वेंट के लिए होगी। ये चीज कभी नहीं बदलेगी। तो आपको अगर मैं डब्ल्यू टू लिख रही हूँ तो वो सॉल्वेंट का वेट है, डब्ल्यू वन लिख रही हूँ तो sol-, अ, डब्ल्यू टू लिख रही हूँ तो सॉल्यूट का है और डब्ल्यू वन लिख रही हूँ तो सॉल्वेंट का। ये चीज कभी नहीं बदलेगी, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। उसके बाद आता है बेटा परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। मान लीजिए आपके पास लिखा है 10% weight by volume H two S O four solution, तो आपको बेटा इस बात से समझ जाना है कि वो आपसे कह रहा है 10 gram of H two S O four is present in 100 M L of solution, है ना। यहां पर आपको वेट ऑफ द सॉल्यूट पता चल जाएगा which is 10 gram. Uh, weight of the solvent आपको पता करने के लिए पता होना चाहिए डेंसिटी ऑल्सो। तो यहाँ से हम अपना वेट ऑफ द सॉल्यूट बड़े आराम से निकाल पा रहे हैं, ठीक है। आफ्टर दैट वी हैव बेटा, after that we have percentage volume by volume. इसका मतलब है बेटा 10% volume by volume अगर आपके पास H2SO4 solution लिखा है तो आप समझ जाएंगे 10 ml of H2SO4 is present in 100 ml of solution, correct? यानी कि volume of the solute 10 ml है and volume of the solvent 90 ml है, है ना? तो ये चीजें आपको यहाँ से क्लियर हो जाती है। तो सबसे पहले कॉन्सेंट्रेशन टर्म में आपके पास मोल क्या है, परसेंटेज वेट बाय वेट क्या है, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम क्या है, परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम क्या है। बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, इससे ज्यादा और कुछ नहीं चाहिए, इतना आता है तो सब हो जाएगा, करेक्ट। चलिए let's move forward, let's move forward. अगला कॉन्सेंट्रेशन टर्म, ओ हो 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 हो, मोलारिटी जी आ गई है, बेहद इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट। मोलारिटी इंपॉर्टेंट है तो क्या हुआ, हम तो सब कर लेंगे। मोलारिटी का बेटा कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया जाता है हमेशा। Number of moles of solute divided by volume of the solution in litre. ये वॉल्यूम सॉल्यूशन की है और N2 लिखा है तो किसके मोल्स हैं, N यानी कि मोल, 2 लिखा है तो इसका मतलब किसके, सॉल्यूट के मोल्स हैं। तो लिखेंगे यहाँ पर अगला formula W2 by M2 into one upon volume in litre. मान लो वॉल्यूम तुम्हें नहीं दी हुई है लीटर में, तो क्या करोगे, ऊपर थाउजेंड लगा के नीचे वॉल्यूम लिख देना। ये तब यूज करना है जब वॉल्यूम एमएल में दिया हो, ये वाला फॉर्मूला हमें तब यूज करना है जब हमें वॉल्यूम एमएल में दिया हो। तो पहला फॉर्मूला, दूसरा फॉर्मूला एंड उसके बाद तीसरा फॉर्मूला। नींद में भी याद होना चाहिए, कोई उठाकर पूछे कि मोलारिटी को कैसे निकाला जाता है, ऐसे निकाला जाता है। यूनिट, यूनिट होती है इसकी मोल पर लीटर, या सिंपल वो एम भी लिख सकता है कैपिटल में, जो उसको अच्छा लगे वो ये चीज लिख सकता है। हमेशा ध्यान रखना है कि मोलारिटी जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम होती है, मोलारिटी जो होती है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होती है। तो इससे अगर आपको कोई भी सवाल पूछा जाए तो आप आंसर कर सकते हैं, ठीक है। चार्ल्स लॉ के हिसाब से volume is directly proportional to temperature at constant pressure, तो अगर मोलारिटी वॉल्यूम के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो वो टेम्परेचर के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी, ये बात ना भूलें, ठीक है, perfect. After that we have, after that we have molality. हाँ जी, मोलालिटी पे आ जाइए। तो मोलालिटी में क्या प्रॉब्लम है बेटा, मॉल एम है, number of moles of solute, volume of the solvent या सॉल्यूट अब कुछ नहीं होगा, वेट होगा बेटा, लेकिन किसका, सॉल्वेंट का। वेट होगा किसका, सॉल्वेंट का। मैंने W1 लिखा है, 2 किसके लिए होता है, सॉल्यूट के लिए, 1 किसके लिए होता है, सॉल्वेंट के लिए। नींद में भी याद होना चाहिए। उसके बाद बेटा अगला Weight of the solute, molar mass of the solute, one upon W one in the kilogram. उसके अलावा आप लिख सकते हैं weight upon molar mass into one thousand upon weight. लेकिन ये वेट तब बेटा, ये फॉर्मूला तब जब आपका वेट किसमें गिवन होगा, किलोग्राम में। तो पहला फॉर्मूला ये हो गया, दूसरा बेटा ये हो गया, एंड उसके बाद तीसरा आपके पास ये हो गया। अच्छे से याद रहे ये तीनों के तीनों फॉर्मूले। इसके अलावा आपका कोई फॉर्मूला कभी नहीं लगेगा, क्योंकि बेटा अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स नहीं दिए हुए हैं ना, तो आपको वेट और मोलर मास दिया होगा सोल्यूट का, तो आप ये डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, करेक्ट। आफ्टर दैट प्यारे प्यारे बच्चों, अब एक चीज सुनो, molality does not depend on temperature, ध्यान रहे टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती है। आफ्टर दैट नॉर्मेलिटी बेटा, आफ्टर दैट नॉर्मेलिटी। अब नॉर्मेलिटी की बात करते हैं बेटा, नॉर्मेलिटी का जो फॉर्मूला होता है, सबसे पहला फॉर्मूला होता है नॉर्मेलिटी का, which is capital N, number of gram equivalent of solute divided by volume of the solution in litre. सबसे पहला फॉर्मूला ये है बेटा, सबसे पहला फॉर्मूला ये है जो आपको कभी भी किसी न्यूमेरिकल में यूज नहीं करना है, बट बस इसे याद रखना है, नथिंग एल्स। उसके बाद अगला फॉर्मूला है नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट को हम चेंज करके एक और तरीके से भी लिख सकते हैं, which is weight of the solute upon equivalent mass of solute into one upon volume in litre. एक तो बेटा आप अपना ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो, एक अपना ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो, इन दोनों में से कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो, लेकिन प्रेफरेबली हमें इनमें से कोई भी यूज नहीं करना है, है ना, हमें इनमें से बेटा कोई भी यूज नहीं करना है। उसके बाद मैं हट गई हूँ, आप पॉज करके लिख सकते हैं, मैं हट गई हूँ, आप पॉज करके लिख सकते हैं। इसके बाद बेटा हम नॉर्मेलिटी का एक और फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, which is, which is what, weight of the solute, equivalent mass of the solute को आप लिख सकते हो बेटा, उसका मोलर मास इनटू उसका N factor one upon volume in litre. ये फॉर्मूला कैसे आया, ये वाला फॉर्मूला कैसे आया, आपने इक्विवेलेंट मास को क्या लिख दिया, इक्विवेलेंट मास को बेटा आपने लिख दिया molar mass divided by N factor, molar mass divided by N factor. तो आपके पास क्या था, आपके पास था equivalent mass of the solute, equivalent mass of the solute, और बाकी one upon volume in litre आपका ऐसा का ऐसा ही चल रहा है, उसको मैंने यहाँ पर ऐसा का ऐसा ही लिख दिया है। आफ्टर दैट इक्विवेलेंट मास को मैंने molar mass divided by N factor लिख दिया है, तो एन फैक्टर ऊपर चला जाएगा, है ना, molar mass of the solute divided by N factor of the solute. M two लिखा है, एम टू क्या है यहाँ पर, एम टू यहाँ पर क्या है बेटा, मोलर मास किस चीज का? सल्यूट का। मोलर मास किस चीज का बेटा? सल्यूट का। तो ये चीज आपको क्लियर है, है ना। अब इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करके लिख सकती हूँ, तो ये आपके पास फॉर्मूला बन जाएगा normality is equal to molarity into N factor. चाहे आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, कभी भी इस बात को ना भूले। तीन स्टार लगा दिए हैं, बिल्कुल भी इस फॉर्मूले को नहीं भूलना है। बाकी किसी फॉर्मूले को तुम्हें करने का मन करे, इसका मन करे, उसको छोड़ दो, कोई बात नहीं, टेंशन नहीं है। पर इसको भूल डाला तो लाइफ इज नॉट झिंगा लाला। ध्यान रहे, ध्यान रहे, हर बच्चे को ध्यान रहे। जी मैम बिल्कुल ध्यान रहेगा, आप पढ़ा रही हैं तो कैसे भूल जाएंगे। मोलालिटी, मोलालिटी की मैंने यूनिट नहीं लिखी है, क्या होगा? मोल पर किलोग्राम या फिर स्मॉल एम। और बेटा वो ना मोलल भी लिख सकता है ना, वो थोड़ा परेशान करने के लिए तुम्हें मोलल भी लिख सकता है और मोलर भी लिख सकता है, तो तुम थोड़ी ना परेशान होगे, तुम्हारे पास तो माइंड मैप है, तुम्हारे पास तो माइंड मैप सीरीज है। अब बेटा जब तुम आ, निकालने की कोशिश करोगे ना, है ना बेटा, जब तुम निकालने की कोशिश करोगे ना, अरे यार हाँ मैम को थोड़ा थोड़ा तो आगे है चलाना, अच्छी बात है। चलो अब क्या होता है बेटा, एन फैक्टर की बात करते हैं। एन फैक्टर जो है ना, अब वैसे तो बहुत बड़ा डिटेल टॉपिक होता है, तो मैं सिर्फ दो से तीन चीजों की जरूरत है, उनका ध्यान रखना, ठीक है बेटा। सबसे पहले एन फैक्टर वो तुमसे निकलवाएगा एसिड का, तो एसिड का एन फैक्टर निकालते हैं तो उसकी बेसिसिटी बस ढूंढ लेते हैं क्या है। और बेसिसिटी का मतलब सिंपल क्या होता है कि यार कितने number of H positive ions है, वही तुम्हारी क्या है, एन फैक्टर है, ठीक है। जैसे मान लो एच सी एल का एन फैक्टर वन है, क्योंकि उसमें एच पॉजिटिव कितने हैं, एक है, है ना। ऐसे ही तोड़ोगे ना उसको, तुम ऐसे ही तोड़ोगे ना उसको, या किसी और तरीके से तोड़ोगे, बताओ भाई। सिमिलरली H two S O four कैसे तोड़ोगे, two H positive plus S O four two negative. तो यहाँ पर बेटा हमारा एन फैक्टर कितना हुआ वन, यहाँ पर बेटा हमारा एन फैक्टर कितना हुआ टू। क्यों वन टू क्यों? क्योंकि यहाँ पर कितने एच पॉजिटिव, कितने एच पॉजिटिव थे, एक, कितने थे दो, एन फैक्टर निकल गया बस। ऐसे ही बड़े प्यारे से एन फैक्टर हमारे बेस के भी होते हैं, तो बेस के लिए फिर हम शब्द क्या यूज करेंगे, एसिडिटी मैम। और एसिडिटी का मतलब क्या होगा फिर, number of OH negative ions, number of OH negative ions. तो जैसे बेटा आप एग्जांपल की बात कर लेते हैं ना, आप ए NaOH ले लेते हैं, तोड़ दो यार, क्या आएगा, Na positive plus OH negative, तो कितना एन फैक्टर टू, NaOH का एन फैक्टर कितना टू। सिमिलरली मन कर रहा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बताने का, ये लो भाई बता दो। Calcium plus two plus two O H minus, तो एन फैक्टर कितना? टू। जितने एच पॉजिटिव उतना एन फैक्टर, जितना ओ एच नेगेटिव उतना एन फैक्टर, ठीक है। इसी तरीके से बेटा वो एक एन फैक्टर आपसे सॉल्ट का भी पूछ लेता है, तो सॉल्ट में आप बस पॉजिटिव चार्ज देख लीजिए कितना है टोटल, और कुछ भी नहीं देखना है आपको सॉल्ट में, बस पॉजिटिव चार्ज टोटल। जैसे कि आपसे एग्जांपल की बात करते हैं, आप नेगेटिव चार्ज टोटल भी देख सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो आप देख सकते हैं। देखो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज एक सॉल्ट में बराबर होता है। मैं पॉजिटिव चार्ज लेकर चलती हूँ कि I am always positive person, आप भी पॉजिटिव रहिए, तो हम क्यों ना टोटल पॉजिटिव चार्ज ही देखें, है ना। वाह वाह। चलो NaCl की बात करते हैं, तो Na positive plus Cl minus, लो यार तुम्हारा मन करे नहीं मैम ये तो एक ही एक ही चार्ज है मैम, Mg plus two लो मैम, लो भाई, है ना। नहीं मैम थोड़ा और ज़्यादा मुश्किल लो मैम, ये तो इजी लग रहा है, लो भाई A L two S O four whole thrice, लो भाई जो तुम्हें अच्छा लगे, बस तुम ये माइंड मैप को अपने दिमाग में बसा लो, बस जो कहोगे वो हम तुम्हारे लिए कर देंगे। लो भाई कितना एन फैक्टर? वन। कितना एन फैक्टर? टू। कितना एन फैक्टर? सिक्स। हो गया। कैसे? कितना पॉजिटिव चार्ज है बेटा? वन। कितना पॉजिटिव चार्ज है? टू। कितना पॉजिटिव चार्ज है? प्लस थ्री पर कितना एल्यूमिनियम है? दो। तो plus six will be the N factor, है ना। भूलोगे तो नहीं ना? नहीं मैम, अब नहीं भूलेंगे, अब हम नहीं भूलेंगे मैम, पहले तो भूल भी जाते बट अब नहीं भूल सकते। तो एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट। अब इसके बाद अगली चीज डाइल्यूशन। डाइल्यूशन पे सवाल आता है किस तरीके से? इक्वेशन का सबसे पहले तो ध्यान रखना है, M one V one is equal to M two V two की इक्वेशन यूज करी जाती है। एक पॉइंट होता है number of moles of solute बेटा हमेशा before and after dilution always constant. इस बात को ध्यान रखना बेटा, डिटेल जब आप लेक्चर पढ़ते हैं तो ये चीज़ आपको बहुत डिटेल में समझाई जाती है, पर ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है तो मैं इसलिए इसको लिख दे रही हूँ ताकि आप भूलें ना, है ना। ये इसकी इक्वेशन होती है, इसका आपको ध्यान रखना है, करेक्ट। चलते हैं बेटा आगे की तरफ। ये इतने कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स का आपको ध्यान रखना है, बाकी के कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स से सवाल आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, निग्लिजिबल चांसेस होते हैं, इतने से चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो चीज़ आपके सामने प्रेजेंट है, करेक्ट। चलिए अब अगली चीज़।
<clears throat> कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स को हो जाने के बाद बेटा, अगर आपके प्रेशर से किसी भी गैस की बेटा सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, अगर आपके प्रेशर इंक्रीज करने पर किसी भी गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, तो उस बात को समझाने के लिए हमारे पास क्या होता है, एक लॉ होता है। मान लो बेटा अगर आपके पास एक बीकर है, है ना, एक बीकर में एक लिक्विड है और उसमें हम गैस को जो है मिक्स करना चाहते हैं, करेक्ट। तो अगर आप मिक्स कर रहे हैं, है ना, ये मान लीजिए आपके पास एक बॉटल है, इसमें लिक्विड है, आप गैस को डिसॉल्व करना चाहते हैं, तो आप बेटा अगर नॉर्मल प्रेशर रखेंगे तो गैस बहुत ज़्यादा डिसॉल्व नहीं होगी, बट अगर आप पिस्टन को नीचे लेके जाएंगे तो गैस आपकी और उतनी ज़्यादा सॉल्यूबल उस रिस्पेक्टिव लिक्विड में होती चली जाएगी। इसका मतलब क्या है कि प्रेशर के एप्लीकेशन से आपकी जो गैस है वो किसी भी लिक्विड में बहुत ही आराम से सॉल्यूबल हो सकती है, but you have to apply pressure on that, ठीक है। आप डायग्राम के थ्रू भी इस चीज़ को देख सकते हैं, we have the diagram also. मान लो बेटा कि आपके पास एक बीकर है और उसके अंदर हमने किसी लिक्विड को डाला है और आपने यहाँ पर ऐसे गैस रख दी है और आपने यहाँ पर लगा दिया है बेटा क्या, एक पिस्टन, है ना। अगर आप प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो आपका पिस्टन मूव करेगा, अगर आप प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो आपका पिस्टन मूव करेगा, जो मूव करके यहाँ आ जाएगा। आपका लिक्विड उतना ही है जितना आपने लिया था, पर अब आपने प्रेशर लगाया है तो आपकी गैस सॉल्यूबल होने लग जाएगी। With the pressure application your gas start dissolving in a liquid, and इसी बात को हम क्या बोलते हैं, हेनरीज लॉ बोलते हैं, ठीक है। So we are saying that partial pressure of a gas in the vapour phase is directly proportional to the mole fraction of the gas in the solution. आपका partial pressure of the gas, जो भी आपके पास गैस है वेपर फेज में कितना होगा, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका गैस की सॉल्युबिलिटी कितनी होगी उस रिस्पेक्टिव लिक्विड में, उस सोल्यूशन में। सॉल्युबिलिटी का मतलब क्या है, मोल फ्रैक्शन है। यहाँ पर mole fraction of the gas का सिंपल मतलब बेटा उसकी सॉल्युबिलिटी ही होता है। ये जो पूरी की पूरी बात लिखी है उस बात का यही मतलब है कि when you are, uh, applying the pressure you are able to see कि गैस बहुत ही ज्यादा अच्छे से लिक्विड में डिसॉल्व हो सकती है, करेक्ट। ये है आपका हेनरीज लॉ। अब हेनरीज लॉ का फॉर्मूला होता है बेटा P is equal to K H X, जहां पर आपके पास P आपका होता है पार्शियल प्रेशर, P क्या होता है बेटा, पार्शियल प्रेशर, के एच आपके पास क्या होता है, हेनरीज लॉ कांस्टेंट, और काई आपके पास क्या होता है बेटा, मोल फ्रैक्शन। काई आपके पास क्या होता है, मोल फ्रैक्शन, जो क्वेश्चन में आपको एज सॉल्युबिलिटी वो लिख कर देगा। हो सकता है वो आपको क्वेश्चन में मोल फ्रैक्शन ना लिख के दे, सॉल्युबिलिटी लिख के दे, क्योंकि हम यहाँ पर सॉल्युबिलिटी पानी में कितना अमाउंट किसी भी गैस का डिसॉल्व हुआ वो अमाउंट हम हेनरीज लॉ में मोल फ्रैक्शन से जज करते हैं। किससे जज करते हैं, मोल फ्रैक्शन से जज करते हैं। तो solubility is mole fraction, solubility is mole fraction. ये बात किसी बच्चे के दिमाग में से बिल्कुल भी ना निकल जाए।
उसके बाद केएच जो होता है हेनरीज लॉ कांस्टेंट, वो मोल फ्रैक्शन के होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ध्यान रहे केएच जो होता है, केएच जो होता है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और मोल फ्रैक्शन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये बात किसी बच्चे के दिमाग में से ना निकल जाए, तीन स्टार मैंने लगा दिए हैं, बिल्कुल भी ना निकल जाए, ठीक है बेटा। तो ध्यान रहे अगर आप किसी भी गैस का टेम्परेचर बढ़ाते हैं, आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं किसी सिस्टम का, है ना, आप सोच रहे हैं गैस उसमें डिसॉल्व हो पाएगी, नहीं हो पाएगी, रिलेशनशिप इनवर्स का है, का ही सॉल्युबिलिटी होती है। किसी भी गैस की अगर सॉल्युबिलिटी ज्यादा है तो उसकी हेनरीज लॉ कांस्टेंट यानी कि केएच की वैल्यू कम ही होगी। आपसे इससे इस रिस्पेक्टिव डब्बे से हजार सवाल बनते हैं, तीन स्टार लगा दिए, दिमाग में से निकलना नहीं चाहिए, करेक्ट, ओके। केएच किस किस बात पे डिपेंड करता है? केएच हमेशा डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ दो बातों पे, नेचर ऑफ गैस क्या है और टेम्परेचर क्या है, उसको तीसरी किसी बात से कोई मतलब नहीं है और ये इंपॉर्टेंट है, इससे भी सवाल बनता है। केएच सिर्फ और सिर्फ नेचर ऑफ गैस और टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, उसको किसी और फालतू बात से कोई मतलब नहीं है। अब हम आते हैं बेटा लिक्विड solutions पे, है ना। लिक्विड solutions को ही हमको पढ़ना है और हमें कुछ पढ़ना है नहीं। लिक्विड सॉल्यूशन का मतलब क्या है? सॉल्वेंट है लिक्विड, है ना। जब सॉल्वेंट लिक्विड है तो सॉल्यूट क्या हो सकता है, है ना। या तो आपका सॉल्यूट सॉलिड हो सकता है, या आपका सॉल्यूट लिक्विड हो सकता है, या आपका सॉल्यूट गैस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, है ना। लेकिन बस ध्यान रहे कि आप जब पढ़ रहे हैं तो सॉल्वेंट जो आपका है ना, वो तो बेटा क्या है, वोलेटाइल है। अब वोलेटाइल शब्द का मतलब क्या है? वोलेटाइल का मतलब है टू फॉर्म वेपर्स, कि ये क्या बना सकता है बेटा, अगर कोई चीज वोलेटाइल है तो वो क्या बना सकती है, वेपर बना सकती है। तो हम लिखेंगे टू फॉर्म वेपर्स, अगर कोई चीज वेपर बना सकती है तो। अब क्या है, आपका सॉल्यूट वोलेटाइल भी हो सकता है कि भाई वो भी वो भी वेपर बना ले, है ना, तुम भी वेपर बना रहे हो, हम भी वेपर बना लेते हैं। या ऐसा भी हो सकता है बेटा कि आपका सॉल्यूट क्या हो, नॉन वोलेटाइल हो। सॉल्यूट वोलेटाइल भी हो सकता है, सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल भी हो सकता है, है ना। अगर बेटा आपका सॉल्यूट वोलेटाइल होता है, है ना, तो उसमें हम पढ़ते हैं अपना बहुत ही फेमस केस, हम अपना बेटा बहुत ही फेमस केस पढ़ते हैं जिसे हम कहते हैं राउल्ट्स लॉ। क्या पढ़ते हैं बेटा हम? Raoult's law. तो राउल्ट्स लॉ तब आता है जब आपका सॉल्यूट क्या होता है, वोलेटाइल होता है, है ना। और अगर आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ले लेते हैं तो आपके पास जो राउल्ट्स लॉ होता है उसका सेकंड पार्ट आता है जिसे हम कहते हैं relative lowering of vapour pressure also. तो उसको हम वहीं पढ़ेंगे जहां उसका रिक्वायरमेंट होगा। पहले हम पढ़ेंगे हमारा सॉल्यूट भी अगर वोलेटाइल है और सॉल्वेंट भी अगर वोलेटाइल है तो, है ना। दो केसेस आते हैं बेटा लिक्विड सॉल्यूशन में, लिक्विड आपका वोलेटाइल है, आपका सॉल्यूट वोलेटाइल भी हो सकता है, आपका सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल भी हो सकता है। सॉल्यूट वोलेटाइल है तो वहां पर आप राउल्ट्स लॉ पढ़ते हैं और वो होता है कुछ इस तरीके से, वो हो सकता है बेटा कुछ इस तरीके से, ध्यान देंगे, राउल्ट्स लॉ, है ना, राउल्ट्स लॉ।
जितना बता रही हूँ उतना ही करना है और उसी पे ही ध्यान देना। सब कुछ पता है बेटा आपको, मैं तो बस आपको एक समरी फॉर्म में लिख रही हूँ, वन शॉट माइंड मैप दे रही हूँ। राउल्स लॉ का मतलब क्या होता है बेटा, अगर आपके पास एक बीकर है, है ना, और आपके पास उसमें दो टाइप के लिक्विड्स प्रेजेंट है, एक ए प्रेजेंट है और एक बी प्रेजेंट है, और आपने उसको ढक दिया है, है ना, एक ए प्रेजेंट है बेटा और एक बी प्रेजेंट है, तो आपके पास वेपर्स ए के भी होंगे और आपके पास जो है बेटा वेपर्स बी के भी होंगे, है ना। तो अगर हमें इनमें से किसी एक का पार्शियल प्रेशर निकालना है, पार्शियल प्रेशर शब्द तब हम यूजुअली इस्तेमाल करते हैं कि जब दो चीज़ों का प्रेशर, उसमें से किसी एक के प्रेशर की बात करते हैं, तो वहां हम शब्द पार्शियल प्रेशर यूज करते हैं, ध्यान रहे इस बात का, ठीक है। तो अगर बेटा मुझे किसी भी एक का पार्शियल प्रेशर निकालना है तो उसको निकालने का तरीका होता है उसका मोल फ्रैक्शन इनटू उसका प्योर का वेपर प्रेशर। अगर आप दूसरे का निकालना चाहते हैं तो उसका मोल फ्रैक्शन इनटू उसका प्योर का वेपर प्रेशर, और अगर आप टोटल वेपर प्रेशर सोल्यूशन का निकालना चाहते हैं तो उसमें हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं। ये तीन आपके जो फॉर्मूले हैं वो बेहद इंपॉर्टेंट है, ध्यान रहे, ठीक है। अब हर चीज में लिख रही हूँ यहाँ पर। पीए का मतलब क्या है बेटा, पीए का मतलब है आपका पार्शियल प्रेशर। क्या है बेटा, पार्शियल प्रेशर। काई ए का मतलब क्या है, मोल फ्रैक्शन, यानी कि उसका अमाउंट कितना है। मोल फ्रैक्शन यानी कि बेटा उसका अमाउंट कितना है। और तीसरी चीज है बेटा P naught A, that is the vapour pressure in pure state, जिसका मतलब क्या है बेटा, vapour pressure in pure state. तो ये तीन चीजों का हमें ध्यान रखना होता है, पीए क्या है, काई ए क्या है और पी नॉट ए क्या है, ठीक है। हम इस चीज को और ओपन करके भी लिख सकते हैं। पीटी को हम लिख सकते हैं बेटा P naught A into chi A, और लिख सकते हैं बेटा P naught B into chi B, है ना। आप चाहो तो इसको फर्दर चेंज भी कर सकते हो, काई ए को लिख सकते हो one minus chi B plus P naught B chi B. तो ये फॉर्मूला आपका चेंज होके आ जाता है P naught A plus chi B P naught B minus P naught A. ये आपका फॉर्मूला निकल के आ जाता है, ठीक है, फॉर द पीटी। तो मैं आपके सामने टिक कर दे रही हूँ बेटा, एक तो ये फॉर्मूला आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एक आपका ये वाला फॉर्मूला बेहद इंपॉर्टेंट है, P A plus chi B P naught B minus P naught A. तो ये दोनों फॉर्मूले इसका आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, बिल्कुल भी भूलेंगे नहीं, बिल्कुल भी भूलेंगे नहीं, ठीक है। राउल्स लॉ इतना ही इंपॉर्टेंट है। एक चीज आपसे और पूछी जाती है बेटा राउल्स लॉ में, है ना, वो ये है।
which is composition composition in vapour phase, है ना। क्या पूछी जाती है बेटा? Composition in the vapour phase, यानी कि जब वेपर की बात कर रहे हैं तो वेपर में कितना पार्ट या कितना कॉम्पोजिशन या कितना अमाउंट जो है ए का है या बी का। लिक्विड में अंदर पानी के कुछ ए और बी का अमाउंट होता है जिसको हम काई ए और काई बी कहते हैं। तो वेपर स्टेट में भी तो कुछ वेपर्स ए के हैं और कुछ वेपर्स बी के हैं, तो उनको बताने का भी तो कोई ना कोई तरीका होना चाहिए ना, ऐसे पार्शियलिटी तो नहीं करनी चाहिए यार। तो बिल्कुल वो होता है बेटा वाई ए, जिसको हम बोलते हैं P A divided by P total, और इसको हम बोलते हैं बेटा Y B which is P B divided by P total. तो ये फॉर्मूलेज का बस आप ध्यान रखिएगा और अपने न्यूमेरिकल्स में बस यूज करते चले जाइएगा। ये है बेटा राउल्स लॉ, इससे ज़्यादा हमें राउल्स लॉ की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। डेफिनेशन मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिख दी है। राउल्स लॉ का मतलब है, जैसे आप लिखते हो ना ये चीज़, आप लिखते हो ना बेटा ये चीज़ राउल्स लॉ में, which is P A is equal to chi A into P naught A. तो यही चीज़ इसने लिखी है बेटा, that is partial pressure of any liquid, that is PA, depends on amount of the liquid which is the chi and its vapor pressure in the pure state, है ना। वही चीज मैंने आपके सामने मेंशन करी है, PA is equal to chi A into P naught A। तो डेफिनेशन बेटा इसकी इंपॉर्टेंट है, मैंने यहाँ पर स्टार लगा दिया है डेफिनेशन पे, आप इसके डेफिनेशन को याद करके जाइएगा और वो इसके फॉर्मूले से ही निकल रही है, आपको कुछ मेहनत नहीं करनी है, जो फॉर्मूला है वही डेफिनेशन है, करेक्ट। चलिए बहुत बढ़िया। अब बेटा आपके पास आता है राउल्स लॉ के बाद एक topic which is ideal solution and the non ideal solution, ठीक है। आइडियल सॉल्यूशन एंड बेटा द नॉन आइडियल सॉल्यूशन। सबसे पहले हम बात करेंगे आइडियल सॉल्यूशन की। आइडियल solutions वो होते हैं बेटा जो फॉलो करते हैं क्या, राउल्स लॉ को। जो क्या करते हैं बेटा, फॉलो करते हैं राउल्स लॉ को। सबसे पहले ये बात भूलनी नहीं है, क्या करते हैं बेटा, राउल्स लॉ को फॉलो करते हैं। कौन? आइडियल सॉल्यूशन। अब यहाँ पर हमें क्या करना होता है बेटा, हमें एक चीज के बारे में पहले ध्यान देना होता है। आइडियल सॉल्यूशन में हमें एक चीज के बारे में ध्यान देना होता है, वो चीज क्या है हमारी, ध्यान देंगे। देखो बेटा, जब हम आइडियल सॉल्यूशन की बात करते हैं, है ना, आइडियल सॉल्यूशन की, तो आपको बहुत अच्छे से पता है आइडियल सॉल्यूशन में हमें मान लो कि आपने एक ए सॉल्यूट एक बी सॉल्वेंट में डाला, आपका क्या बन गया सॉल्यूशन। तो कुछ फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बेटा ए ए के मॉलिक्यूल्स के बीच में होगी, जिसको हम ई से रिप्रेजेंट करें। कुछ फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बी बी के बीच में होगी, और जब ये सोल्यूशन बन जाएगा तो कुछ force of attraction A B के बीच में होगी। अगर बेटा ऐसा हो जाए कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तीनों में बिल्कुल सेम हो, तो ऐसे सोल्यूशन को हम आइडियल सोल्यूशन कहते हैं। पहचानने का तरीका ये है, ऐसे सोल्यूशन को हम क्या कहते हैं बेटा, आइडियल सोल्यूशन कहते हैं। तो ये इसको पहचानने का तरीका होता है, ये इसको क्या होता है बेटा, पहचानने का तरीका होता है। बस इतना ही ध्यान रखना है, नथिंग एल्स, बस इतना ही ध्यान रखना है। एग्जाम्पल्स वगैरह सब हमारा हम लेकर आए हैं आपके लिए। आइडियल सोल्यूशन, अब यहाँ पर बेटा ये पहचानने के बाद हमें पढ़ना होता है एक इंपॉर्टेंट ग्राफ के बारे में जो आपके सामने यहाँ पर प्रेजेंट है, जो बेटा यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट है, ठीक है। सबसे पहले ग्राफ जो होता है that is between the vapour pressure and the mole fraction. Graph जो होता है बेटा that is between the vapour pressure and the mole fraction. यहाँ पर आपके पास क्या है, वेपर प्रेशर है, और इस तरफ क्या है आपकी मोल फ्रैक्शन है, है ना। This is vapour pressure, this is mole fraction. ध्यान रहे ये पूरी की पूरी जगह पे आप अपना मोल फ्रैक्शन डिफाइन कर रहे हैं, पूरी की पूरी जगह पे बेटा मोल फ्रैक्शन डिफाइन कर रहे हैं, और यहाँ पर आप पूरी की पूरी जगह पर अपना वेपर प्रेशर डिफाइन कर रहे हैं। ये जो पॉइंट है ना बेटा, यहाँ पर काई ए वन लिखा है, यानी कि एक ही लिक्विड प्रेजेंट है विच इज ए, है ना। इस ग्राफ का मतलब है बेटा कि यहाँ पर आपके पास जो लिक्विड प्रेजेंट है ना वो है सिर्फ ए, तो इसका मतलब जो वेपर भी बनेंगे ना बेटा वो किसके बनेंगे, ए के बनेंगे। जो लिक्विड प्रेजेंट है वो ए है, तो वेपर भी किसके बनेंगे, ए के ही बनेंगे, है ना। और यहाँ पर जो लिक्विड आपके पास प्रेजेंट है दैट इज योर बी, तो बेटा यहाँ पर भी जो वेपर्स बनेंगे वो भी किसके बनेंगे, बी के। तो यहाँ पर प्योर ए प्रेजेंट है बेटा, और यहाँ पर आपके पास प्योर बी प्रेजेंट है, और यहाँ से लेके यहाँ तक बीच में आपके सोल्यूशन स्टेट में ए भी प्रेजेंट है बेटा, और यहाँ पर आपके पास बी भी प्रेजेंट है। यहाँ पर आपके पास ए के वेपर्स भी होंगे और बी के वेपर्स भी होंगे। तो बीच में कुछ ऐसा है और राइट एंड लेफ्ट में कुछ ऐसा है। तो सबसे पहले ये बात आपको ध्यान रहे, है ना। तो अगर सिर्फ ए ही प्रेजेंट है बेटा तो काई ए वन होगा। देखो बेटा मोल फ्रैक्शन हमारे पास क्या होता है, देखो ध्यान से, आप लिखते हो chi A plus chi B equal to one, है ना। अगर आपके पास एक सोल्यूशन में दो कंपोनेंट्स प्रेजेंट है तो एक की मोल फ्रैक्शन ए है जिसे हम काई ए लिखेंगे, दूसरे की मोल फ्रैक्शन बी है यानी कि हम काई बी लिखेंगे। दोनों की मोल फ्रैक्शंस का सम कर देते हैं तो आंसर हमारे पास वन आता है। अब अगर एक चीज को मैं काट के क्या कर दूं, अगर एक चीज को मैं काट के जीरो कर दूं तो मेरे पास क्या बचेगा, काई ए बचेगा वन, यानी कि कंप्लीटली मेरे पास ए ही बचेगा। तो यहाँ पर आपके पास ए ही है तो mole fraction of A will be one, that is the highest, and B जो कि है ही नहीं तो जीरो। सिमिलरली इस पॉइंट की बात करते हैं, यहाँ पर बेटा सिर्फ और सिर्फ बी ही प्रेजेंट है, तो काई बी को हम वन लिखेंगे और काई ए को क्या लिखेंगे, जीरो, क्योंकि काई ए बेटा है ही नहीं, उसका अमाउंट ही हमने जीरो कर दिया है, तो सिर्फ और सिर्फ क्या बचा है, बी बचा है। तो यहाँ पर काई ए वन यानी कि सिर्फ और सिर्फ ए, यहाँ पर काई बी वन यानी कि सिर्फ और सिर्फ बी। बीच में काई ए और काई बी किसी भी तरीके से बदल सकते हैं। अब जैसे ही आप लेफ्ट से राइट की तरफ जा रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा है बेटा कि आपका बी का जो अमाउंट है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। जैसे जैसे आप बेटा इस तरफ जा रहे हैं, यहाँ आप मूव कर रहे हैं, आपका बी का जो अमाउंट है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया है, है ना। आपका बी का जो अमाउंट है वो बेटा क्या हो गया है, इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया है। ये जो रेड कलर की मैंने लाइन बनाई है इसका मतलब है आपका अमाउंट ऑफ बी इंक्रीजेस, है ना। बी का अमाउंट क्या हो रहा है बेटा, इंक्रीज हो रहा है। इसीलिए जैसे जैसे आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं ना, काई ए की वैल्यू यानी कि काई ए की वैल्यू का मतलब क्या है, ए का जो अमाउंट है वो कम होता चला जा रहा है, बी का अमाउंट बढ़ता चला जा रहा है, और एक पॉइंट के बाद ए तो खत्म ही हो गया और बी मैक्सिमम हो गया। तो जब आप लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो आपका ए का अमाउंट इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और ये जो आपकी लाइन है ना बेटा, ये पूरी की पूरी बी के रिस्पेक्ट में लाइन है, ठीक है। अब जब आप यहाँ से यहाँ आ रहे हैं, जब आप राइट से लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं तो आपको दिख रहा है अब ए का अमाउंट बढ़ रहा है, ये बढ़ता चला जा रहा है, ए का अमाउंट बढ़ रहा है, है ना। यहाँ पर आए तो ए मैक्सिमम हो गया, यहाँ ए कुछ था ही नहीं, अभी तक सिर्फ बी ही था, बी में ए ऐड किया, ए बढ़ता चला गया और अब कंप्लीटली क्या है हमारे पास, ए ही है। तो इसके लिए हम लिखेंगे अमाउंट ऑफ ए इंक्रीजेस। तो सबसे पहले ये बातों का ध्यान रखना है, ठीक है बेटा। तो ये लाइन करस्पॉन्ड कर रही है ए को और ये लाइन करस्पॉन्ड कर रही है बी को। सबसे पहले ग्राफ से सवाल आते हैं, मैंने पूरे की पूरे चीजें आपके सामने लिख दी हैं, बहुत ध्यान से मेरी बातों को सुनना है। उसके बाद क्या आता है बेटा, अब क्या आता है आपके पास, आपसे पूछा जाता है कि हमें इसमें से किसी भी पॉइंट पे पीटी की वैल्यू चाहिए, पीए और पीबी दोनों निकालिए, उनको ऐड कर दीजिए तो हमारे पास पीटी आ जाएगा। आपको पता है बेटा पीटी निकालने का जो तरीका होता है, पीटी निकालने का जो तरीका होता है वो आप जानते हैं। पीटी निकालने का तरीका होता है बेटा PA plus PB, correct. तो आप किसी भी तरीके से पी और पीबी निकाल लीजिए, आपको पीटी मिल जाएगा। तो मान लीजिए कि हम इस रिस्पेक्टिव पॉइंट पे बात करते हैं, है ना। तो मैंने कुछ पॉइंट्स मार्क कर दिए हैं, इस पॉइंट पर मुझे बताना है कि सोल्यूशन का पीटी क्या होगा। तो मैं इधर से इसको कट करूंगी, इधर से इसको कट करूंगी, ठीक है बेटा। ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है किसकी लाइन है, बी की लाइन है, है ना। तो इस लाइन पे किसी भी पॉइंट पे अगर मैं प्रेशर को काउंट करूंगी तो वो बी का ही होगा। तो पार्शियल प्रेशर ऑफ बी मुझे इसी लाइन से मिलेगा, ठीक है। तो मान लो कि मैंने इधर कट किया, तो ये यहाँ तक पार्शियल प्रेशर ऑफ बी कहलाएगा। सिमिलरली मान लो मैंने अगर इस पॉइंट पर देखना चाहा, इस पॉइंट पर अगर मैंने देखना चाहे, है ना, ये पॉइंट आर है, ये पॉइंट जेड है, मैंने आर पॉइंट पे देखना चाहे तो बी आर जो वैल्यू है वो पार्शियल प्रेशर ऑफ बी है। मैंने जेड पॉइंट पे देखना चाहा तो जेड ई, ई जेड जो आपके पास वैल्यू है वो आपकी क्या है, पार्शियल प्रेशर ऑफ बी। ठीक है, ये सब चीजें हमने लिखी भी है बेटा। और ऐसे अगर हम पार्शियल प्रेशर ऑफ ए निकालना चाहेंगे जो कि एक ही लाइन पे ही कट करेगा, एक ही लाइन पे कट करेगा, तो पी आर यानी कि इतना, पी आर यानी कि इतना, ये आपके पास क्या हो जाएगा, पार्शियल प्रेशर ऑफ ए, क्योंकि हम एक ही लाइन पे इस पॉइंट पे डिफाइन कर रहे हैं। अगर आपको इस पॉइंट पे डिफाइन करना है ए के लिए तो ए कितना होगा बेटा, यहाँ से लेके सिर्फ यहाँ तक, जेड पॉइंट पर। ठीक है, तो ध्यान रहे अगर आप बात कर रहे हैं आर पॉइंट पर तो पी ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, पी आर, यहाँ से लेके यहाँ तक पी आर, है ना, और पी बी की वैल्यू आ जाएगी ये बी आर, यहाँ पर बी लिखा हुआ है इन्होंने जो है यहाँ पर बी आर होगा बेटा। ठीक है, ध्यान रहे इस बात का। सिमिलरली अगर आप पॉइंट जेड पे निकालना चाहेंगे तो जेड पे आपकी एक ही लाइन पे ये कहाँ पे कट कर रहा है, इस पॉइंट पे, जेड और एफ, एफ जेड, और बी की लाइन पे कहाँ कट कर रहा है, ई जेड, ई जेड। तो ये दोनों के दोनों बेटा जो डब्बे मैंने बनाए हैं वो आपके ग्राफिकली ही निकल रहे हैं, ध्यान रहे। किसी बच्चे का ये भी डाउट हो सकता है कि मैम ये ए की लाइन आपने नीचे क्यों बनाई है और बी की लाइन ऊपर क्यों बनाई है, तो बेटा ध्यान रहे आपको कि पी नॉट बी जो है वो पी नॉट ए से ज्यादा है। इसका मतलब क्या है कि आपका B is more volatile than A. इस बात का मतलब है बेटा कि आपका B is more volatile than A, B जो है वो आपका ए से ज्यादा वोलेटाइल है, इसलिए ऐसा हो रहा है। ठीक है, ये ग्राफ इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा टाइम दे दिया है ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। ठीक है, ध्यान रहे। इसके अलावा बेटा इस ग्राफ से कोई सवाल नहीं आता है, बस इतना ही सवाल आता है, बिल्कुल अच्छे से समझ लीजिएगा। अब अगर सोल्यूशन आइडियल है इसका मतलब दोनों में इंटरैक्शन सेम है। ऐसा भी तो हो सकता है कि ना हो, तो ऐसे सोल्यूशन को हम क्या बोलेंगे, non ideal solution. Non ideal solutions बेटा वो होते हैं जो राउल्स लॉ को ओबे नहीं करते। हम पहले ही लिख देंगे does not obey Raoult's law, ये राउल्स लॉ को ओबे ही नहीं करते, इनको हम बोलते हैं नॉन आइडियल solutions. करेक्ट। तो उसमें आपको पता है कौन कौन सी आती है डेविएशंस, पॉजिटिव डेविएशंस आती है, नेगेटिव डेविएशंस आती है। कैसे, क्यों ये नाम रखे गए हैं? मान लो बेटा कि आपने जब सोल्यूशन बनाया तो जो ए ए के बीच में इंटरेक्शन है और जो बी बी के बीच में इंटरेक्शन है, वो सोल्यूशन के बनने के बाद जो आपका सोल्यूशन बना है उसमें इंटरेक्शंस वीक हैं, पहले से वीक है, इनमें बॉन्ड स्ट्रॉन्ग थे, सोल्यूशन बनने के बाद ए और बी में बॉन्ड बहुत ही वीक बन गया है। तो ऐसे सोल्यूशन में हम जो डेविएशन को महसूस करते हैं दैट इज पॉजिटिव डेविएशन। और अगर इसका उल्टा हो जाए कि आपके पास सोल्यूशन बनने के बाद आपकी intermolecular force of attraction strong हो जाए तो उसको बेटा हम क्या बोलते हैं, नेगेटिव डेविएशन बोलते हैं। याद है आप सबको? बिल्कुल याद है, है ना। तो अगर आपके पास बेटा इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाएगा, आपको पता है बेटा कि आपका intermolecular force of attraction, intermolecular force of attraction जो होता है वो जितना ज्यादा होता है ना बेटा, उतना ही कम आपका वेपर प्रेशर होता है, है ना, उतना ही कम बेटा वेपर प्रेशर होता है। तो सोल्यूशन का इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम, यानी कि उसका वेपर प्रेशर ज्यादा, और जिसका इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही ज्यादा होता है उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होता है। ये दोनों बातों से आप इसके सवाल बेहद आराम से कर सकते हैं, ठीक है। सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम है ना बेटा, सॉल्यूशन का आपके पास इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही कम, बहुत ही कम इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, तो वो वेपर प्रेशर से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। आप एक और रिलेशनशिप यहाँ पर लिख सकते हैं, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जितनी ज्यादा होती है उतना ही कम आपका वेपर प्रेशर होता है। ऑलरेडी लिख ही दिया है मैंने, ठीक है, ध्यान रहे। और फिर उसकी वजह से सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रहे। आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि वेपर प्रेशर जितना ज्यादा उतना ही कम boiling point. You can have this relationship also. अब आप आराम से डिफाइन कर सकते हैं। ध्यान से देख लीजिए बेटा, अगर आपके पास इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है तो आपका वेपर प्रेशर ज्यादा है, तो आपका बॉइलिंग पॉइंट सोल्यूशन का कम हो जाएगा with respect to A and B. अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए बेटा कि बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या रहेगा, तो आपको ध्यान रहे कि ए और बी का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा रहेगा as compare to A B के। ये ध्यान रहे, ए और बी का बॉइलिंग पॉइंट हमेशा ज्यादा रहेगा as compare to A B के। इसीलिए, इसीलिए इसको मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप के नाम से भी जाना। एजियोट्रॉप शब्द पे अभी नहीं जाएँगे। ए और बी के रिस्पेक्ट में अगर इसका बॉइलिंग पॉइंट कम है तो इसको मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप कहा जाएगा, ठीक है, ध्यान रहे। ऐसे solutions का बेटा एंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग पॉजिटिव होता है, वॉल्यूम ऑफ मिक्सिंग पॉजिटिव होता है, आपका delta G mixing less than zero होता है और delta S mixing greater than zero होता है। किसके लिए बेटा? पॉजिटिव डेविएशन के लिए। ये चीज हम आइडियल solutions के लिए भी डिफाइन करेंगे।
आइडल सोल्यूशन के लिए भी डिफाइन करेंगे बेटा, ध्यान रहे आइडल सोल्यूशन के लिए आपका डेल्टा एच मिक्सिंग जीरो होता है, है ना, डेल्टा वी मिक्सिंग भी आपका जीरो होता है, delta G mixing less than zero होता है और delta S mixing greater than zero होता है। ये सब बातों का ध्यान रखना है। मिक्स करने के बाद एंथैल्पी चेंज जीरो है, ना आपको हीट देनी पड़ेगी, ना हीट इवॉल्व होगी मिक्स होने पर, ना वॉल्यूम बढ़ेगी ना वॉल्यूम घटेगी मिक्स होने पर। जब भी कोई सोल्यूशन बनता है तो उसमें आपका Gibbs free energy change negative होता है और एंट्रोपी हमेशा आपकी पॉजिटिव होती है। ये दोनों चीज़ें तो बेटा कभी नहीं बदलती। सोल्यूशन के बनने पर डेल्टा एच मिक्सिंग और डेल्टा एस मिक्सिंग हमेशा कांस्टेंट रहते हैं, चाहे आप आइडियल बनाएं चाहे आप नॉन आइडियल बनाएं, कुछ भी बनाएं, करेक्ट। तो अगर आपका पॉजिटिव डेविएशन है तो ये सभी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ये चीज़ें बहुत पूछी जाती हैं, बहुत बार पूछी जाती हैं, बिल्कुल भी आप इन सब चीज़ों को अपने दिमाग से ना निकालें, ठीक है। This is positive deviation. अब नेगेटिव डेविएशन उसका उल्टा, अगर आपके पास इंटरैक्शंस जो है स्ट्रॉन्गर हो गई तो वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, वेपर प्रेशर कम हो जाएगा तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, और फिर से हम इसको क्या बोल देंगे, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स बोल देंगे बेटा। बस यही सब चीजें हैं, इन तीन डब्बे से सारे आंसर हो जाएंगे, बस इन्हीं तीन डब्बे से सारे आंसर हो जाएंगे। माइंड मैप जब बना रहे हो तो ये डब्बे तीन बस ध्यान रखो, तुम्हें इन तीन डब्बों से ये पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन का खेला एक मिनट में हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रहे पॉजिटिव एंड नेगेटिव डेविएशन के केस में। अब क्या है बेटा, ग्राफ। ये जो आपने ग्राफ पढ़ा है ना, ये जो आपका व्हाइट कलर से बना हुआ है, ये आइडियल सोल्यूशन का ग्राफ है। जब हम पॉजिटिव डेविएशन की बात करते हैं तो आपका जो सोल्यूशन होता है उसका वेपर प्रेशर सॉल्यूट और सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में ज्यादा होता है, तो ये लाइन हमेशा आपको ऊपर दिखाई देगी, है ना। और यहाँ पर आइडियल सोल्यूशन व्हाइट वाली लाइन है, और यहाँ पर जो सोल्यूशन का वेपर प्रेशर होता है इन द नेगेटिव डेविएशन वो सॉल्यूट और सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में कम होता है, इसलिए ये लाइन नीचे दिखाई देती है। दैट्स इट, है ना। लिखा है ना बेटा, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है तो आपका वेपर प्रेशर कम है, इसीलिए ये लाइन नेगेटिव डेविएशन की नीचे दिखाई दे रही है। जो येलो कलर से लाइन बनी हुई है यहाँ पर, that is for the positive deviation. यहाँ पर जो येलो कलर से लाइन बनी है that is for the negative deviation. ये बातें दिमाग में से ना निकले, पॉजिटिव एंड नेगेटिव डेविएशन। इससे ज्यादा इसमें से कोई सवाल नहीं आने वाला। एग्जाम्पल्स जैसे लिखे हैं वैसे के वैसे याद होने चाहिए, for the positive deviation, for the negative deviation, सभी के सभी बातें बहुत ही अच्छे से क्लियर हो, ठीक है। इनमें सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवाल हैं ये, सबसे ज्यादा पूछा जाता है बेटा ये सबसे ज्यादा इसी से ही सवाल आते हैं, बाकी इंपॉर्टेंट सभी हैं, मैं ऐसा नहीं बोलूंगी, बट सबसे ज्यादा यही पूछा जाता है। अब आप बार बार मैम ये शब्द यूज कर रही हैं एजियोट्रॉप, एजियोट्रॉप, होता क्या है ये एजियोट्रॉप? सबको पता है, यू हैव स्टडीड। एजियोट्रॉप का सिंपल मतलब है बेटा कि जब आप मान लो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप बना रहे हो या मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप बना रहे हो, एचसीएल में पानी मिला रहे हो, एच एन ओ थ्री में पानी मिला रहे हो, होता क्या है देखो, अगर तुमने एच एन ओ थ्री में पानी मिलाया तो अब वो एक ऐसी चीज बन गई जो तुम्हारे सामने बनी है। ये एच एन ओ थ्री में मैंने पानी मिला के रखा है, यही मैं अभी पी रही हूँ, है ना, जस्ट फॉर जोकिंग। अब होता क्या है बेटा, आप जितनी भी मेहनत कर लो, आप इस एच एन ओ थ्री और एच टू को एक दूसरे से सेपरेट नहीं कर सकते। अब ये एक तीसरा ही टाइप का सोल्यूशन बन गया है जिसका नाम है एजियोट्रॉप। अगर इस सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट है ना, जो आपने दो चीजों को मिक्स किया है उससे ज्यादा है, है ना, तो उसको मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप नाम दे देंगे। अगर इस रिस्पेक्टिव सोल्यूशन का जो दो चीजें आपने मिक्स करी हैं उससे बॉइलिंग पॉइंट कम है तो आप मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप बोल दो। सिंपल सी बात है, maximum boiling azeotrope, minimum boiling azeotrope. बस एक ही बात का ध्यान रखना होता है बेटा, जो सबसे ज्यादा पूछी जाती है, कि इनमें आप कंपोनेंट्स को कभी भी सेपरेट नहीं कर सकते। बहुत मेहनत आपको करनी पड़ेगी और आप जितनी भी मेहनत कर लें तब भी आप इनको कंप्लीटली सेपरेट नहीं कर सकते। आप अगर ये सोचें कि आप जो है, अ, अल्कोहल और वाटर, है ना, अल्कोहल और वाटर को अलग-अलग कर लेंगे, नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। आप कंप्लीटली इनको अलग कर ही नहीं सकते। आप सोचो कि भाई आप एसीटोन और बेंजीन इनको अलग-अलग कर लोगे, कभी नहीं हो सकता, नेवर एवर। आप सोचो कि भाई आप एच एन ओ थ्री और वाटर को अलग-अलग कर लेंगे, कभी नहीं हो सकता। आप सोचो कि भाई आपका एसीटोन और आपका एनिलीन, आप इनको मिक्स करके अलग-अलग कर लोगे, नेवर पॉसिबल। एजियोट्रॉप्स, क्योंकि ये मिक्सचर जब बन जाते हैं तो ये एजियोट्रॉप्स कहलाते हैं, जिनके अंदर हम कंपोनेंट्स को कभी सेपरेट नहीं कर सकते। After that we have the next topic with us which is the colligative properties. बेहतरीन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, कौन सा बेटा? Colligative properties. कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज में आपके पास चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आती हैं जिनका आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना होता है, हर एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की खुद की भी डेफिनेशन है, property that depends on number of particles of solute, और दूसरा concentration of solute. उसको तीसरी किसी बात से मतलब नहीं है। ऐसी प्रॉपर्टीज जिसमें आपको दिखाई देता है कि सिर्फ और सिर्फ डिपेंडेंस किस चीज पर है, number of particles of solute पर है और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट पर है, उनको, उन प्रॉपर्टीज को हम क्या बोलते हैं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज कहते हैं। करेक्ट, ये चीज हम डिस्कस कर चुके हैं। सबसे पहले हमारे पास आती है बेटा relative lowering of the vapour pressure, है ना। जब भी आप, जब भी बेटा आप, है ना, मैंने आपको अभी एक चीज बताई है, अभी मैंने आपके सामने इस चीज को डिस्कस करा था, ये चीज मैंने अभी आपके सामने डिस्कस करी है कि अगर आपके पास सॉल्यूट वोलेटाइल है तो आप राउल्ट्स लॉ पढ़ते हैं और नहीं है तो आप relative lowering of vapour pressure पढ़ते हैं। इसको हम राउल्ट्स का सेकेंड केस भी कहते हैं और इसको हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज भी कहते हैं, दोनों चीजें हम इसे कहते हैं, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का फर्स्ट पार्ट भी यही है। तो बेटा जब भी आप, जब भी आप किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को, है ना, जब भी बेटा आप किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड कर देते हैं किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट के अंदर, है ना, तो ये क्या बनाता है बेटा, वेपर बनाता है सॉल्वेंट। और, और अगर आप इसी के अंदर ही ऐड कर दें एक ऐसा सॉल्यूट जो खुद वेपर नहीं बना सकता, वो बस बैठा रहता है लेकिन वो कुछ भी वेपर नहीं बना पाता, वो बस बैठा रहता है, तो वो क्या करता है बेटा, वो इस सॉल्वेंट को भी बहुत ज्यादा वेपर बनाने नहीं देता। आप जैसे ही एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर देते हैं तो आपका vapour pressure of solution decrease हो जाता है। देखो बेटा, यही सारी बातें कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में सीखनी है। जैसे ही आपके पास अगर प्योर सॉल्वेंट है तो बढ़िया वेपर बनेंगे, बढ़िया। अगर आप उसमें कोई ऐसा सॉल्यूट डाल दो जो खुद वेपर नहीं बना सकता तो वो छत पे आके बैठ जाता है, वो मॉलिक्यूल्स को वेपर फॉर्म में जाने ही नहीं देता, तो आपका वेपर प्रेशर कम होता हुआ दिखाई देगा, है ना। आपको क्या दिखाई दे रहा है, जैसे ही आप लेफ्ट टू राइट मूव करें आपका वेपर प्रेशर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि आपके ज़्यादा मॉलिक्यूल्स वेपर बन ही नहीं पा रहे हैं तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा। अगर वेपर प्रेशर कम होता है बेटा तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, है ना, जाहिर सी बात है। इससे इन दोनों solutions का अगर मैं बात करूँ बॉइलिंग पॉइंट के कंपैरिजन की, तो बॉइलिंग पॉइंट इसका ज़्यादा होगा, इसका कम होगा, करेक्ट। और मैं बात करूँ बेटा फ्रीजिंग पॉइंट की, तो वो आपके पास क्या हो जाता है, डिक्रीज होने लग जाता है जैसे आप किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड करते हो। ये तीन चीज़ें हम बहुत अच्छे से डिस्कस करते हैं। तो इनका बेटा ऑर्डर भी लिख लो। अगर वेपर प्रेशर की बात करोगे तो वो ए में ज़्यादा है एज कंपेयर टू बी के।
बॉइलिंग पॉइंट के साथ कर, की बात करोगे तो वो बी का ज़्यादा है और फ्रीजिंग पॉइंट की बात करोगे तो वो तुम्हारा ए का ज़्यादा है। ये तीनों बातों को अगर तुमने दिमाग में बिठा लिया तो तुम्हें कोई भी हरा नहीं सकता। बस इन तीनों बातों का ही ध्यान रखना है। तीन स्टार मैंने लगा दिए। जैसे ही तुम नॉन वोलेटाइल सोल्यूट को ऐड करते हो किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में, वो वेपर नहीं बना पाता, उसकी वजह से क्या होता है, इसका वेपर प्रेशर कम होता है, तो आपकी कौन सी प्रॉपर्टी आ जाती है, relative lowering of vapour pressure, है ना। अगर वेपर प्रेशर कम है तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है, इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, इसका बॉइलिंग पॉइंट काफी ज्यादा होता है। तो हम एक और प्रॉपर्टी पढ़ते हैं जिसके बारे में हम क्या बोलते हैं, elevation in the boiling point. अगर नॉन वोलेटाइल सोल्यूट को ऐड करने पर फ्रीजिंग पॉइंट में कमी आने लग जाए उस सोल्यूशन की, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, depression in the freezing point. तो सारा का सारा खेला इसी बात का है कि नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड कर दिया जब किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट के अंदर, तभी ये सब के सब रायता फैल रहा है। ठीक है, तो अब बस तुम्हें फॉर्मूले का ध्यान रखना है। ये फॉर्मूला होता है बेटा किस चीज का, relative lowering of vapour pressure का। ठीक है, अब यहाँ पर अगर वो सिर्फ P naught minus P S लिख रहा है तो उस बात को हम बोलते हैं लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। क्या बोलते हैं, लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। और इतनी पूरी की पूरी बात को हम फिर बोल देंगे, अगर नीचे उसने पी नॉट लगा दिया तो relative lowering of vapour pressure, है ना। और इसको क्या बोलते हैं, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, मोल फ्रैक्शन, जिसको हम सिंपली क्या बोलते हैं, Mole fraction, amount of solute यानी कि मोल फ्रैक्शन। ये इसका फॉर्मूला होता है बेटा। हर चीज हमने यहाँ पर लिखी हुई है। पी नॉट का मतलब vapour pressure of pure solvent है, पी एस का मतलब वेपर प्रेशर ऑफ सोल्यूशन है, और काई टू का मतलब क्या है, mole fraction of the solute. तो ये सभी के सभी चीजें relative lowering of vapour pressure में आती है। सारी के सारी ये रायता ही तब फैलता है जब आप नॉन वोलेटाइल सोल्यूट को किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में ऐड करते हो। बहुत डिटेल में मैंने ये सब चीजें समझाई हैं। Now we are discussing simply the mind maps, तो हम इतनी ही बात करेंगे। अब क्या होता है बेटा, ध्यान दीजिए, आपका बॉइलिंग पॉइंट की अगर डेफिनेशन की बात करी जाए तो temperature at which any liquid boils या फिर temperature at which vapour pressure of liquid becomes equal to atmospheric pressure, उसको आप क्या बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं। ये आपकी क्या होती है बेटा, डेफिनेशन होती है बॉइलिंग पॉइंट की। और जैसे आप किसी रिस्पेक्टिव लिक्विड के अंदर, किसी सॉल्वेंट के अंदर सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल डाल देते हैं तो उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। यही हमारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है, elevation in the boiling point, क्योंकि आपको पता है कि वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, वेपर कम बनेंगे तो वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। तो हम उसे क्या बोलेंगे, elevation in the boiling point. इसका बेटा एक फॉर्मूला भी होता है हमारे पास, delta T B is equal to K B M, जहां पर डेल्टा टी बी को बोला जाता है elevation in boiling point. KB को बोला जाता है बेटा आपका एब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट। क्या बोला जाता है बेटा? एब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट। और एम को हम लोग क्या बोलते हैं? मोलैलिटी बोलते हैं बेटा। एम को आपका क्या बोलते हैं? मोलैलिटी बोलते हैं। हर चीज का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, कौन सी चीज क्या है, है ना। आप इसको और भी फॉर्मूले को चेंज कर सकते हैं। आप लिख सकते हैं बेटा delta TB is equal to K B, इसका फॉर्मूला और ओपन कर लीजिए, W two by M two into one thousand divided by W one, है ना। एंड इवन आप डेल्टा टी बी को लिख सकते हैं टी बी माइनस टी बी। ये सभी के सभी बातों का आपको ध्यान रखना है। मैंने सिर्फ मोलालिटी का फॉर्मूला ओपन करके लिखा है और ये लिखा है, ठीक है। यहाँ पर बेटा एक ग्राफ भी आपके लिए होता है जो बेहद इंपॉर्टेंट होता है। एक ग्राफ भी हम पढ़ते हैं बेटा जो बेहद इंपॉर्टेंट है, है ना, वो भी समझ लीजिए। ये हमारे पास इधर होता है बेटा आपका प्रेशर और यहाँ आपके पास क्या होता है बेटा आपका टेम्परेचर, है ना। तो आपने क्या करा, आपने टेम्परेचर को बढ़ाना शुरू करा, है ना। आपके पास कोई लिक्विड है उसका टेम्परेचर बढ़ाना शुरू करा। जब आपका vapour pressure equal to atmospheric pressure हो जाता है, है ना, तो आप उस रिस्पेक्टिव पॉइंट को क्या बोलते हो, उस रिस्पेक्टिव पॉइंट को बेटा आप क्या बोलते हो, आपका बॉइलिंग पॉइंट। ये जो आपका पॉइंट होगा जो यहाँ पर आके कट करेगा उसे हम क्या बोलेंगे, बॉइलिंग पॉइंट। लेकिन अभी मैंने आपका सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट बनाया है, है ना। अब अगर आप इसके अंदर एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड कर देते हो तो उसका बॉइलिंग पॉइंट जो बनता है ना बेटा वो कुछ इधर आएगा, है ना, वो इधर बॉइल होगा। थोड़ी देर बाद उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वेपर प्रेशर के इक्वल होगा, तो हम उसे यहाँ पे बनाते हैं। तो ये जो डिफरेंस होता है ना बेटा, इसको हम क्या बोलते हैं, डेल्टा टीपी। ये सब ग्राफ आपने डिस्कस करा हुआ है, ये सब चीजें आपको पता है। ये जो पॉइंट हम बात करते हैं इसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। तो जब आपका वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। अभी मैंने नीचे का पोर्शन नहीं बनाया क्योंकि मैं उसको फ्रीजिंग पॉइंट के अंदर इंक्लूड करूंगी। अभी आपको इतना ध्यान रखना है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे वेपर प्रेशर बढ़ रहा है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे वेपर प्रेशर बढ़ रहा है। इस पॉइंट पे आके वेपर प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर इक्वल हो गए तो बॉइलिंग पॉइंट अचीव हो गया। Similarly for the solution, correct. तो ये जो लाइन है ना बेटा, ये आपकी लाइन होती है आपकी सॉल्वेंट की, और ये जो लाइन होती है बेटा ये आपकी लाइन होती है सोल्यूशन की। एक लाइन है सॉल्वेंट की और एक लाइन है सोल्यूशन की, करेक्ट, ध्यान रहे।
उसके बाद बेटा अगली प्रॉपर्टी आती है हमारी colligative, that is your depression in the freezing point. Freezing point depression की बात करेंगे तो फिर सबसे पहले हमें डेफिनेशन लिखनी है फ्रीजिंग पॉइंट की, सब आपको पता है। Temperature at which a liquid becomes a solid at a given pressure. आप माइंड मैप्स की बात करें, आपको कौन-कौन सी बात डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट में ध्यान रखनी है रिविजन के टाइम पे। सबसे पहले फ्रीजिंग पॉइंट का डेफिनेशन क्या है, उसके बाद अगर आप किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट के अंदर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर देते हैं तो उसका क्या असर आता है, depression in the freezing point हो जाता है, correct. Property of the decrease in freezing point when non volatile solute is added in a volatile solvent, तो उसको हम क्या बोलते हैं, depression in the freezing point बोलते हैं। बहुत डिटेल में हमने डिस्कस करा है इस चीज को, तीन चार लेक्चर में डिस्कस करा है, but right now we are discussing the mind maps. Compact पढ़ रहे हैं हम कि किस तरीके से हम कम समय में इसको सिर्फ रिवाइज कर सकें, करेक्ट, ध्यान रहे। तो डेल्टा टी एफ को हम लिखेंगे बेटा depression in freezing point, K F को हम लिखेंगे बेटा क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, और एम फिर से आपका क्या हो जाएगा, मोलालिटी। और इसी को फॉर्मूले को हम और तरीके से भी लिख सकते हैं, delta T F is equal to K F W two by M two into one thousand divided by W one. इस तरीके से बना बेटा। सबसे पहले तो ये फॉर्मूला बन गया अपना। और यार हम लोग एक चीज और भी तो कर सकते हैं कि डेल्टा टी एफ को खोल के लिख दिया टी एफ नॉट। ये बातें दिमाग में से निकल ना जाए, ये फॉर्मूले ये नहीं आता ना तो कुछ नहीं आता है, ध्यान रहे। माइंड मैप चल रहा है, माइंड में मैप बनाते चलिए कि क्या क्या आना चाहिए। हाँ जी मैम, जरा ग्राफ में अटैच भी कर दीजिए अब आप इतना ही बोल रही हैं तो। चलिए अब फ्रीजिंग पॉइंट की भी लाइन को हम इसी के साथ जोड़ देते हैं, है ना। अब तुम टेम्परेचर कम कर रहे हो, टेम्परेचर कम करोगे वेपर प्रेशर कम होगा, टेम्परेचर कम करोगे मॉलिक्यूल पास में आएंगे ना, दूर गए थे ना, अब पास में आएंगे ना, टेम्परेचर कम करने से पास में आएंगे ना मॉलिक्यूल्स, आए पास में, बिल्कुल मॉलिक्यूल्स हमारे आ गए हैं पास में, मॉलिक्यूल हमारे आ गए हैं पास में, बिल्कुल मैम आ गए हैं पास में, है ना। तो मैम जिस पॉइंट पे ये फ्रीज हो जाता है उस पॉइंट को मैम फिर हम क्या बोलें, फ्रीजिंग पॉइंट बोलें? बिल्कुल बेटा, ये जो पॉइंट है ना बेटा, इस पॉइंट पे आपका जो सॉल्वेंट है वो फ्रीज हो जा रहा है, तो उसको मैं टी एफ नॉट लिख देती हूँ, ठीक है। और आपका जो सोल्यूशन है, टेम्परेचर कम वेपर प्रेशर कम, टेम्परेचर कम वेपर प्रेशर कम, टेम्परेचर कम वेपर प्रेशर कम, वो बेटा कुछ इधर थोड़ा सा पीछे आके इस लाइन पे टच करेगा और इस लाइन को हम प्यार से बोल देंगे, इस लाइन को बेटा या इस पॉइंट को हम प्यार से बोल देंगे, इस पॉइंट को हम प्यार से बोल देंगे बेटा क्या, आपका freezing point of the solution. तो आपको दिखाई दे रहा है ये आपका फ्रीजिंग पॉइंट था, किसका, आपका सॉल्वेंट का, ये आपका फ्रीजिंग पॉइंट है किस चीज का बेटा, आपके रिस्पेक्टिव सॉल्यूशन का। तो ये जो इनके बीच में डिफरेंस होता है, ये जो बेटा इनके बीच में एक डिफरेंस होता है, उसको हम क्या बोल देते हैं, डेल्टा टी एफ। उसको हम क्या बोल देते हैं बेटा, डेल्टा टी एफ। तो ये आपका ग्राफ होता है। तो ध्यान रहे, दिख रहा है कि टी एफ नॉट की वैल्यू टी एफ से ज्यादा है, delta T F T F naught minus T F होता है। Similarly delta T B T B minus T B naught होता है और टी बी की वैल्यू टी बी नॉट से ज्यादा होती है। ये बातें किसी भी बच्चे के दिमाग में से बिल्कुल भी ना निकल जाए, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है बेटा, ध्यान रहे। ओके, फ्रीजिंग पॉइंट भी हो गया है। अब कुछ बातें और मैं यहाँ पर लिखना चाहूंगी जो कोई भी बच्चा ना भूले, पॉइंट्स बना के लिख रही हूँ। केबी और KF only the property of solvent, ये सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट की प्रॉपर्टीज होती है, सॉल्यूट का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है बेटा, ध्यान रहे। जितना ज्यादा केएफ या केबी की वैल्यू जितनी ज्यादा जो है <clears throat> large होती है, जितना ज्यादा लार्ज होता है उतना ही डेल्टा टीबी और डेल्टा टीएफ भी ज्यादा होगा, है ना। तो उसकी वजह से हमारी कैलकुलेशन क्या हो जाती है, इजी हो जाती है, है ना। ध्यान रहे, कहने का मतलब क्या है ना बेटा, ध्यान से सुनो। अगर आपको बेटा एलिवेशन या डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट या एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट निकालना है, तो अगर हम मोलालिटी की बात नहीं कर रहे हैं, है ना, हम सिर्फ केएफ की बात करें, केएफ से कैसे इस चीज को जोड़ें, तो अगर देखो यार केएफ ज्यादा होगा ना तो डेल्टा टीएफ भी ज्यादा होगा, क्योंकि दोनों एक दूसरे के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्योंकि ये डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट जो होता है ना, देखो तुम एक बात में देखना, ग्राफ में भी मैंने दिखाया है, ये ना वैल्यू में जो डिफरेंस होता है ना ये बहुत ज्यादा नहीं होता, कभी-कभी इतना कम होता है कि कैलकुलेट करना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अगर हम चाहते हैं कि हम इस चीज को कैलकुलेट कर पाए तो हम केएफ यानी कि ऐसा सॉल्वेंट लेते हैं, सॉल्वेंट की प्रॉपर्टी है केएफ, हम ऐसा सॉल्वेंट लेंगे जिसका केएफ का वैल्यू बहुत अच्छा हो, बहुत ज्यादा हो, ताकि डेल्टा टीएफ भी बहुत अच्छा है, बहुत ज्यादा है, डिप्रेशन एंड फ्रीजिंग पॉइंट भी अच्छा खासा है कि हम उसे कैलकुलेट कर सकें, ठीक है। अब इतनी बात को बस ध्यान रखना तुम कि केएफ और केबी की वैल्यू लार्ज होती है तो डेल्टा टीबी और टीएफ को कैलकुलेट करना आसान होता है, बस। इसीलिए प्रेफर किया जाता है बहुत बार कैम्फर को, है ना, ध्यान रहे। एक और चीज, हम NaCl को और बेटा कैल्शियम क्लोराइड को यूज करते हैं किसके लिए बेटा? ये होते हैं डी आइसिंग एजेंट्स, है ना। ये बर्फ पिघलाने के बहुत काम आते हैं आपके बर्फीली जगहों पर, हिमाचल जहाँ पर भी बर्फ पड़ती हो तो इनको डी आइसिंग एजेंट्स कहा जाता है। अगर आप पानी में थोड़ा सा नमक छिड़क दो, है ना, नॉन वोलेटाइल सल्यूट डाल दो तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट हो जाता है, जो आपकी बर्फ है वो पिघलने लग जाती है, ठीक है, ध्यान रहे। तो ये दोनों डी आइसिंग एजेंट्स होते हैं, ध्यान रहे। ओके, इसी तरीके से एक और चीज बेटा मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ कि आप अपना इथाइलिन ग्लाइकॉल भी यूज करते हैं। किसके लिए, किसके अंदर बेटा? आपके आ, कार रेडिएटर्स के अंदर। वहां पर भी बेटा आप पानी के अंदर इसको जब ऐड करते हैं तो वहां पर भी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट हो जाता है और आपके पानी के अंदर जो आपकी गाड़ी है, जो रेडिएटर, उसके अंदर पानी नहीं जमता। तो आपको सिंपल बेटा इन्हीं दोनों शब्दों का ध्यान रखना है, NaCl calcium chloride और इथिलीन ग्लाइकॉल, और आपको फालतू बातों से कोई मतलब नहीं है। थ्योरी मैं सारी बहुत डिटेल में बता चुकी हूँ, ये दोनों शब्द दिमाग में से नहीं निकलने चाहिए। कौन डी आइसिंग एजेंट है, कौन जो है हमारा कार रेडिएटर में यूज होता है। After that we are coming to the next colligative property, osmosis. सबसे पहले मैं बता देती हूँ, ऑस्मोसिस में जब तुम एग्जाम की तरफ बढ़ो तो तुमको ये सब पॉइंट्स बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। ऑस्मोसिस क्या है, ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है, रिवर्स क्या है, ऑर्थोटोनिक क्या है, ये सब क्या है, है ना। तुम जब रिवाइज करोगे, ऑस्मोसिस अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, तो तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हें कौन कौन से पॉइंट्स जो हैं भूलने नहीं है, ध्यान रखने हैं, भूलने किसी भी कीमत पे नहीं है, ठीक है, ध्यान रहे। सबसे पहले ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस का मतलब क्या है? ऑस्मोसिस का मतलब है आपके पास मैंने दो तरफ कंपोनेंट्स बना दिए, है ना, दो तरफ कंपोनेंट्स बना दिए। इससे पहले मैं आपको एक चीज और बता देती हूँ, इससे इस डायग्राम से पहले आप एक चीज को और सुनो, इस डायग्राम से पहले बेटा आप एक चीज को और सुनो। मैंने यहाँ पर इस तरीके से एक सॉल्वेंट बनाया है, है ना, और मैंने यहाँ पर भी एक सॉल्वेंट डाला है, लेकिन बस मैंने इतना कर दिया है कि यहाँ पर सॉल्वेंट के साथ साथ सल्यूट भी डाल दिया है। तो ये जो मेरा पार्ट है ना, ये पार्ट मेरा कहलाएगा सोल्यूशन, और ये जो मेरा पार्ट है ना बेटा, वो कहलाएगा सॉल्वेंट। तो अगर आपके पास मूवमेंट ऑफ द पार्टिकल्स अगर आपके सॉल्वेंट से सोल्यूशन की तरफ हो तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, osmosis. When the movement of the solvent particle is from solvent side to solution side, उसको हम बोलते हैं osmosis. The net flow of the solvent molecules from the solvent to the solution side, ठीक है, उसे क्या बोला जाता है, ऑस्मोसिस सबसे पहले। उसके बाद अगर हम कॉन्सेंट्रेशन के बेसिस पे बात करें, अगर हम कॉन्सेंट्रेशन के बेसिस पे बात करें तो बताइए लो कॉन्सेंट्रेशन की हाई कॉन्सेंट्रेशन। सॉल्यूट के कॉन्सेंट्रेशन बेटा सॉल्यूशन में ज्यादा होती है, सॉल्वेंट में आपकी सॉल्वेंट में आपकी क्या होती है, कम होती है। तो आपको साफ साफ दिखाई देगा सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की side, low concentration of solute से हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट की साइड ही आपका क्या होगा, ऑस्मोसिस होगा। तो बेटा वो आपसे इस रिस्पेक्टिव डेफिनेशन के रिस्पेक्ट में भी पूछ सकता है और, और उसके बाद जो दूसरी डेफिनेशन है उसके रिस्पेक्ट में भी पूछ सकता है, through a semi permeable membrane. ये जो मेम्ब्रेन है ना बेटा, ये एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, ऐसी मेम्ब्रेन जिसमें छेद होते हैं लेकिन वो अलाउ सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स को मूव करना ही करती है। इन छेदों में से कभी भी सॉल्यूट के मॉलिक्यूल्स मूव नहीं कर सकते, ये बात ध्यान रहे, ठीक है। ऑस्मोसिस, <clears throat> ठीक है बेटा। तो ये सब भी मैंने लिखा है कि जब आपके पास, अ, ऑस्मोसिस होती है तो मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट होता है, सॉल्वेंट से सोल्यूशन की तरफ, लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट से हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट की तरफ, लो ऑस्मोटिक प्रेशर से हाई ऑस्मोटिक प्रेशर की तरफ। ये भी अभी मैं आपको बता दूँगी, बट अभी मैंने टिक कर दिया है। इनमें से कुछ भी कैसे भी पूछा जा सकता है। अब ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है? मान लो बेटा कि मैं सोल्यूशन की तरफ ना एक पिस्टन लगा दूँ, मान लो बेटा मैंने यहाँ पर एक पिस्टन लगा दिया है ना, और अब मैं इसको दबाने लग गई। सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की तरफ ऑस्मो, ये नॉर्मल ऑस्मोसिस हो रहा है, है ना, ये नॉर्मल क्या हो रहा है बेटा, ऑस्मोसिस हो रहा है। अब मैं क्या करूँ कि यहाँ से पिस्टन से प्रेशर लगाना स्टार्ट कर दूँ कि मेरा सॉल्वेंट सॉल्यूशन के अंदर ना घुस पाए, पिस्टन को दबाऊं कि ये मूवमेंट ना हो पाए। कितना प्रेशर मुझे लगाना पड़ेगा कम से कम ऑस्मोसिस को रोकने के लिए, उसको बोला जाता है ऑस्मोटिक प्रेशर। पता है आपको, correct. The minimum excess pressure that has to be applied on the solution side to prevent the entry of the solvent into the solution through the semi-permeable membrane is called osmotic pressure. Done. ठीक है, लेकिन अब मैं क्या चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ सॉल्यूशन के अंदर से सॉल्वेंट निकल के सॉल्वेंट में चला जाए, तो क्या करना पड़ेगा भाई, खूब प्रेशर लगा दो, पहले तो ऑस्मोसिस को रोक दो और फिर ऑस्मोसिस का इतना प्रेशर लगा दो कि वो रिवर्स ऑस्मोसिस होने लग जाए। पहले, पहले सॉल्वेंट इधर मूव कर रहा था ना, वक्त बदल दो, प्रेशर लगा दो, अब सॉल्वेंट को उधर मूव कर दो, रिवर्स ऑस्मोसिस कर दो। देखो यार रिवर्स ऑस्मोसिस में ना बस एक बात का ध्यान रखना, इसको हम एक जगह पे यूज करते हैं, कहाँ पे, डी लिखा है यहाँ पे, नहीं लिखा है कोई बात नहीं, हम लिख देते हैं डीसेलिनेशन ऑफ सी वाटर। कहाँ पर यूज होता है, डीसेलिनेशन ऑफ सी वाटर में यूज होता है। ये इसकी एप्लीकेशन है, ये इसकी एप्लीकेशन है। और रिवर्स ऑस्मोसिस, पानी खारा होता है ना, उसको मीठा बनाने के लिए यूज होता है। डीसेलिनेशन ऑफ सी वाटर का ये मतलब होता है, समझ गए हो ना। हम्म, चलो अब।
क्या है ना बेटा, अब हमें थोड़ा ऑस्मोसिस के फॉर्मूले की भी बात कर लेनी चाहिए हमें। ऑस्मोसिस का जो हमारा फॉर्मूला होता है, यहाँ नहीं लिखेंगे हम हम ऑस्मोसिस का फॉर्मूला यहाँ नहीं लिखेंगे, हम उसे यहाँ पे लिखते हैं। देखो बेटा, ऑस्मोसिस में आपको अपना न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से फॉर्मूले का ध्यान रखना है। इसमें होता है बेटा pi is equal to C R T, है ना, जिसमें सी का मतलब क्या है बेटा आपका कॉन्सेंट्रेशन, जो कि मोलैरिटी में होता है। आर होता है बेटा आपका गैस कांस्टेंट, है ना, दैट इज यूनिवर्सल, जिसकी वैल्यू होती है zero point zero eight two one litre A T M per kelvin per mole, है ना, या फिर आप लिख सकते हो zero point zero eight three one litre bar per kelvin per mole. यही आपकी यूज होती है बेटा, क्योंकि आपको यूनिट्स में ना आपका वॉल्यूम और प्रेशर ये सब चाहिए होता है, तो आपको यही यूज करनी है। एनर्जी वाली में हम 8.314 या 2 कैलोरी वाली बात यूज करते हैं, यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो ध्यान रहे बेटा। और टी का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पर टेम्परेचर है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। Pi is equal to C R T formula है। पाई का मतलब होता है बेटा आपका कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन नहीं बेटा, पाई का मतलब होता है आपका ऑस्मोटिक प्रेशर। क्या मतलब होता है पाई का? ऑस्मोटिक प्रेशर। भूलना नहीं है, किसी भी कीमत पे भूलना नहीं है। परफेक्ट। अब एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास का मतलब क्या है, ये टॉपिक हमारे पास कैसे आता है? देखो अभी तक आप जितनी भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज पढ़ते हो ना बेटा, और उससे आप क्या-क्या चीजें निकालते हो। देखो आपको पता है कि जब आप कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी यूज करते हो, है ना, आपकी पहली कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है relative lowering of vapour pressure, है ना ये। तो आप यहाँ पर क्या यूज करते हो, काई टू, है ना। काई टू को आप क्या लिख सकते हो, number of moles N one plus N two, है ना। अगर आपका सोल्यूशन डाइल्यूट है, अगर आपका सोल्यूशन डाइल्यूट है तो आप इसे N two by N one भी लिख देते हो कैलकुलेशन में, W two by M two into M one by W one. तो हम बेटा जब भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज को कैलकुलेट करते हैं, या तो हम लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर या relative lowering of vapour pressure calculate करते हैं, या फिर हम मोलर मास कैलकुलेट करते हैं using our first colligative property, है ना। सेकेंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है बेटा delta T B is equal to K B M, जिसको आप लिख सकते हो W two by M two into one thousand divided by W one. यही आपका फॉर्मूला होता है। तो बेटा या तो आप elevation in the boiling point निकालते हो, है ना, या फिर आप क्या निकालते हो, मोलर मास निकालते हो, यही दोनों चीजें निकालते हो।
सिमिलरली जब आप डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट पढ़ते हो तो आप K F upon W two by M two into one thousand divided by W one, है ना। यहाँ पर भी बेटा जब आप कैलकुलेट करते हो तो या तो आप एम टू को कैलकुलेट करते हो या डेल्टा टी एफ को कैलकुलेट करते हो। सिमिलरली जब आप ऑस्मोसिस की बात कर रहे होते हो, जब बेटा आप ऑस्मोसिस की बात कर रहे होते हो तो उस सिचुएशन में आप pi is equal to C R T करते हो, यानी कि number of moles, weight of the solute, molar mass into one upon volume in litre into R into T, है ना, यही यूज करते हो। तो यहाँ पर भी बेटा आप जब कैलकुलेट करते हो तो अपनी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी या मोलर मास, आप जब भी कैलकुलेशन कर रहे हो, आपने न्यूमेरिकल्स करे हैं तो आप कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी या मोलर मास ही कैलकुलेट करते हो। तो आपके उन solutions के लिए तो ये वैल्यूज सारी की सारी बहुत ही सही आती हैं जिन solutions में सॉल्यूट पानी में जाकर एसोसिएट या डिसोसिएट नहीं होता, वरना हर सॉल्यूशन अगर वो एसोसिएशन या डिसोसिएशन कर रहा है तो ये सब वैल्यूज गलत आती हैं। ध्यान रहे, मैं फिर से कह रही हूँ, मैं फिर से कह रही हूँ बेटा, आपको ये एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास यानी कि आपका मोलर मास आपको गलत आता हुआ दिखाई देता है। अभी तक पता है क्या, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, पर अचानक से हमें हमारे जो मॉलिक्यूलर मासेस हैं हमारे, देखो यार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो बदल सकती है, है ना, लेकिन मोलर मास तो चीज नहीं बदल सकती ना, वो तो किसी चीज के लिए कांस्टेंट ही रहेगी। लेकिन अब जैसे हम सॉल्यूट ऐसे उठा रहे हैं, है ना, जो कि पानी में जाने के बाद टूट सकते हैं या जुड़ सकते हैं, तो उनके लिए मोलर मास की जो वैल्यूज आती थी ना वो गलत आती थी। तो यहाँ से शुरुआत हुई एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास के टॉपिक की। ऐसा कब कब हो सकता है? एक तो तब हो सकता है जब आपका सोल्यूशन नॉन आइडियल हो, सोल्यूशन आपका डाइल्यूटेड ही ना हो, तो आपको आपके मॉलिक्यूलर मास की जो वैल्यू है वो एबनॉर्मल दिखाई देने लगेगी, यानी कि गलत दिखाई देने लगेगी। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपका सोल्यूशन में आपका सॉल्यूट एसोसिएशन करने लग जाए, या ऐसा भी हो सकता है कि वो डिसोसिएशन करने लग जाए। अगर वो एसोसिएशन या डिसोसिएशन करने लग जाता है, अगर वो एसोसिएशन या डिसोसिएशन करने लग जाता है, तो आप समझ जाना, आप समझ जाना कि आपका कोई ना कोई प्रॉब्लम आपके मोलर मास में आने वाली है। तो अब मोलर मास तो हम गलत तो नहीं लिख सकते ना, हम गलत तो कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो उसके सुधार के लिए कौन है हमारे पास? हमारे पास आते हैं हमारे वैंट हॉफ। वैंट हॉफ फैक्टर अब हमें पढ़ना होता है, वैंट हॉफ फैक्टर अब हमें पढ़ना होता है, जिसको हम एक वर्ड से रिप्रेजेंट करते हैं आई, है ना, जिसको हम एक वर्ड से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है बेटा experimental value of the colligative property calculated value या observed value of the colligative property upon normal value, normal molar mass upon observed molar mass. ये सब चीजें ना यार, ये सिर्फ याद करना है, ये सब चीजें सिर्फ याद करना है, इसका यूज क्या है मैं तुम्हें ये बताती हूँ, है ना, ये सब याद करने की चीजें हैं।
मैंने तुम्हारे लिए in the terms of the formula भी लिख दिया है, है ना। ये सब याद करना है बेटा, ये सब ना तुम याद कर लेना बस, ये सब बेटा याद कर लेना, ये सब याद कर लेना बस। लेकिन करना क्या है वो मैं तुम्हें अब समझा देती हूँ, ठीक है। देखो अगर तुम्हारा सल्यूट है ना डिसोशिएट, अगर तुम्हारा सल्यूट डिसोशिएट नहीं होता है ना, तो उस सिचुएशन में क्या होता है, आयोटा की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। जैसे एग्जाम्पल कौन सा हो सकता है बेटा आपका, यूरिया है ना, ग्लूकोज है ना, या फिर कोई भी शुगर। अगर ये सब प्रेजेंट है ना बेटा, तो आप समझ जाना कि आपका सल्यूट पानी में जाके डिसोशिएट या एसोसिएट नहीं हो रहा। और जब पानी में जाके आपका सल्यूट डिसोशिएट या एसोसिएट हो ही नहीं रहा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप जो भी मोलर मास कैलकुलेट करोगे इधर से इधर से इधर से, वो सब के सब बिल्कुल सही आएँगे अगर आपका सल्यूट डिसोशिएट नहीं होता तो। लेकिन अगर आपका सल्यूट डिसोशिएट नहीं होता, और मैं इवन यहाँ पर ये भी लिखूँगी कि एसोसिएट भी नहीं होता, लेकिन बेटा अगर वो सल्यूट डिसोशिएट होता है तो, तो उस सिचुएशन में बेटा आपको ध्यान रखना पड़ता है। अगर सल्यूट आपका डिसोशिएट होता है तो, तो उस सिचुएशन में आपको कुछ बातें हैं उसका ध्यान रखना होगा। जैसे मान लो बेटा मैं आपके सामने लेती हूँ कि आपका सल्यूट NaCl है या कोई भी सल्यूट है, है ना, मैं NaCl का एग्जाम्पल आपको लेकर दे देती हूँ, है ना। अब आप कह रहे हैं कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस बात पे डिपेंड करती है, आप कह रहे हैं बेटा कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस बात पे डिपेंड करती है, डिपेंड करती है किस पर, number of particles of solute पर। तो आप इस बात को कंसिडर क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि देखो बेटा NaCl तो बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, वो पानी में जाने के बाद जैसा है वैसा थोड़ी ना रहेगा, वो तो डिसोशिएट होगा। आपने इनिशियली उसका एक पार्टिकल लिया था, लेकिन वो time t is equal to zero reaction के स्टार्ट होने पर तो ठीक है वो कंप्लीट है, पर जैसे ही आप, आप अपने सॉल्वेंट में NaCl को डालेंगे तो बेटा वो तो डिसोशिएट होगा, टूटेगा। एक डाला था दो मिले, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर बेटा आयोटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। ये तब है बेटा जब आपका NaCl क्या हो, हंड्रेड परसेंट हो क्या डिसोशिएट, और अगर वो लेस देन हंड्रेड परसेंट डिसोशिएट होता है तो हमें बेटा अल्फा का भी ध्यान रखना होता है, है ना। तो उस सिचुएशन में बेटा हमें अल्फा का भी ध्यान रखना होता है, correct. Time t is equal to zero पे हम लिख रहे हैं वन जीरो जीरो, हम लिख रहे हैं बेटा वन ज़ीरो ज़ीरो। अब क्या है, कुछ समय के बाद आपको दिखाई देगा कि इसमें से एट सम टाइम जब आप अपनी रिएक्शन की बात करें, टाइम 10 मिनट 15 मिनट जितना भी आपका सॉल्यूबल हो गया उसके बाद, है ना, NaCl में से कुछ टूटेगा और Na positive and Cl negative कुछ कुछ बन जाएंगे, ठीक है। तो हमारा आयोटा का मतलब होता है बेटा सॉल्यूट सॉल्यूबल होने के बाद वो एग्जैक्टली कितना डिसोशिएट हुआ, है ना। हंड्रेड परसेंट हमेशा डिसोशिएट नहीं होता, उससे कम भी हो सकता है। तो इस वक्त कितने पार्टिकल्स आपके रिएक्टेंट के और प्रोडक्ट के प्रेजेंट है उसको हम आयोटा कहते हैं, है ना। पूरा का पूरा ऐड कर लीजिए, वही आपका क्या है, आयोटा है। डिसोशिएट होने के बाद जरूरी नहीं है पूरा रिएक्टेंट टूट गया, जरूरी नहीं है पूरा प्रोडक्ट बन गया, कुछ रिएक्टेंट भी बचेगा, कुछ प्रोडक्ट भी बनेगा। तो आयोटा तो कितना, आयोटा का मतलब है कितने पार्टिकल्स ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट है after the solubility, after the mixing, after the solution has been made, तो वो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों के लिए कैलकुलेट होंगे। अल्फा का मतलब क्या होता है? अल्फा का मतलब होता है डिग्री ऑफ डिसोशिएशन। तो ये देखना पड़ेगा, ये ध्यान में रखना पड़ेगा। अल्फा वो क्वेश्चन में तुम्हें खुद देगा कि भाई पचास परसेंट डिसोशिएट हुआ है, तो अल्फा को लिखोगे पचास, और ये डिसोशिएट कैसे हुआ है ये आपको मैंने दिखा दिया है, ठीक है। मान लो बेटा कि आपका सल्यूट डिसोशिएट ना होके एसोसिएट होने लग जाए, क्या होने लग जाए, एसोसिएट होने लग जाए, तब हम क्या करेंगे, तब हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो। जैसे मान लो बेटा कि आपके सामने कौन है, C H three C O H है, दो आपने उसके पार्टिकल्स लिए है ना। अब ये मिलकर क्या बना रहे हैं, ये आपके लिए मिलकर बना रहे हैं डाइमर। क्या बना रहे हैं बेटा, डाइमर। तो उस सिचुएशन में क्या होता है, ध्यान से देखिए। आप लिखेंगे यहाँ पर time t is equal to zero पे वन, यहाँ क्या लिखोगे बेटा, जीरो, है ना। कुछ समय के बाद दस मिनट, दस सेकंड, पंद्रह सेकंड के बाद आपको दिखाई देगा कि इसमें से कुछ टूटा और यहाँ पर कुछ बना। ये कितना बना ना बेटा, ये आप अल्फा बाय टू थ्री फोर पाँच छः जितना भी लिखेंगे वो आपको बताएगा। यहाँ जितना नंबर होता है ना वो नीचे आ जाता है, क्योंकि डाइमर बन रहा है, दो बन रहे हैं, दो थे मिलकर एसोसिएट होकर एक चीज हो जा रहे हैं, दो हैं एसोसिएट होकर एक चीज बन जा रहे हैं, दो थे अब मिल जा रहे हैं। आपने डाले तो दो पार्टिकल्स थे, बट पानी में जाने के बाद दोनों एक बन गए। तो हमें number of particles of solute का ध्यान रखना पड़ता है। ये आपने लिखा, तो अब आयोटा आपका हो जाएगा one minus alpha, alpha by two. अब आपका जो भी दिया हो, अगर बेटा आपका अल्फा हंड्रेड परसेंट है तो आप उसको वन ले लो, फिफ्टी परसेंट है बेटा तो आप उसको जीरो पॉइंट फाइव ले लो, टेन मतलब एटी परसेंट है तो जीरो पॉइंट एट ले लो, जैसा भी आपको सही लगता है। तो ये एसोसिएशन और डिसोसिएशन को बेटा हमें कंसिडर करना पड़ता है, क्योंकि आयोटा तभी आप बता पाएंगे। तो इसीलिए बेटा आयोटा को बताने के बाद हमें अपनी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज को बस थोड़ा सा चेंज कर देना होता है।
तो आपका मोलर मास जो आप कैलकुलेट करेंगे वो कभी गलत नहीं आएगा, है ना। इसको आप iota N two upon N one plus iota N two इस तरीके से लिखते हैं। फर्स्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, यहाँ आप लिखेंगे delta T B is equal to iota K B M, बस आपको आयोटा को ऐड कर देना है। तीसरा है बेटा delta T F is equal to iota K F M, और चौथा है बेटा आपका pi is equal to I C R T. तो अब आपको ध्यान रहे, आपने जितने भी फॉर्मुलेस पढ़े हैं ना उनको आप सब भूल जाइए और आप ये पढ़िए, क्योंकि बेटा मैं आपको अभी NCERT के हिसाब से बता रही हूँ। वैसे तो जब मैं क्लास में कराती हूँ तो मैं आयोटा पहले ही बता देती हूँ ताकि बच्चे को अब बताऊँ फिर बाद में बताऊँ, कोई मतलब नहीं है ना उस बात का। तो जब हम क्लास में बताते हैं तो हम पहले ही बता देते हैं, बट फॉर्मूले यही यूज करने हैं, यही सही फॉर्मूले हैं। और आयोटा का मतलब क्या है? Number of particles of solute present in the solution after dissociation और एसोसिएशन, तो उसको कंसिडर करना पड़ता है, ठीक है। सब वैंट हॉफ की डेफिनेशन यहाँ पर सब कुछ मैंने लिख दिया है, वो लिखित है और ये समझने की चीज है, ठीक है, ध्यान रहे वो लिखित है, ये समझने की चीज है, ठीक है। NaCl का आयोटा कितना होता है? 2, MgCl2 का आयोटा कितना होता है? 3, है ना। जितने पार्टिकल्स में टूटा उतना। एल्यूमिनियम सल्फेट का आयोटा कितना होता है? 5, है ना। ऐसे ही बेटा आप किसी का भी निकाल सकते हैं, ठीक है। यूरिया का कितना होता है बेटा? 1, है ना। ग्लूकोज का कितना होता है बेटा? 1, क्योंकि वो तो टूटता ही नहीं है। तो ऐसे आप किसी का भी निकाल सकते हैं, ठीक है। कितने पार्टिकल्स में टूटा उसके हिसाब से, जितने पार्टिकल्स में टूटेगा उसके हिसाब से आप बहुत आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है बेटा। अब मैंने आपका everything has been covered in your one shot mind map lecture, सब कुछ मैंने कवर कर दिया है। अच्छे से लेक्चर को देखिएगा, कभी भी कोई टेस्ट है, कभी भी कोई एग्जाम है, आपको बस इस लेक्चर को एक बार गो थ्रू करना है and you will have wonderful marks for your respective exam. इसी के साथ ही मैं आपसे लेती हूँ अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। हर एक इंपॉर्टेंट चीज को जितना छोटा हम करके आपको बता सकते हैं, रिवाइज करा सकते हैं इन शॉर्ट वन शॉट, ठीक है। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for attending the lecture.